नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का इस प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है online classes by Shubendu Mukherjee। और आज हम करने वाले हैं मॉक टेस्ट फोर का डिस्कशन और उसके बाद हम अनाउंस करेंगे स्टार परफॉर्मेंस के बारे में। जी हाँ, ये मॉक टेस्ट फोर जो था ये ऑलमोस्ट आपकी कंप्लीट यूनिट को कवर कर रहा था और इसके अंदर कुछ नए क्वेश्चंस भी थे, कुछ पुराने क्वेश्चंस भी थे। और इसमें बेसिकली मैं ये चेक करना चाह रहा था कि आप लोगों ने जो पुराने क्वेश्चंस में गलतियाँ की हैं, क्या आप लोगों ने उसको देखा भी है, इवेल्युएट भी किया है, सुधार किया है या नहीं किया है। और मैं ये बोल सकता हूँ कि कुछ लोगों ने अपने पुराने क्वेश्चंस की जो गलतियाँ हैं उसको इम्प्रूव किया है, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे लोगों ने वही क्वेश्चन जो हम करते आ रहे हैं। अभी मॉक टेस्ट हमारा फोर चल रहा है, मॉक टेस्ट वन टू और थ्री के अंदर हमने जो क्वेश्चंस किए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो थोड़े कंसेप्चुअल थे, जो थोड़े ट्रिकी थे, उन सब क्वेश्चंस को आप लोगों ने फिर से गलत किया है और ये जान के थोड़ा सा मुझे डिसअपॉइंटमेंट हुआ है। उसके बाद इस बार हमने क्वेश्चंस का नंबर बढ़ाया था, इस बार हमने क्वेश्चंस को ट्वेंटी से सीधा फिफ्टी किया था और मैं ये देखना चाह रहा था कि फिफ्टी क्वेश्चंस अगर आते हैं तो आपका स्कोर क्या रहता है। तो नॉर्मली आप देखेंगे ये हमारी इंसाइट रही है, एवरेज स्कोर जो रहा है वो आउट ऑफ फिफ्टी है, ये हंड्रेड तो इंग्लिश हिंदी को मिला के है, लेकिन फिफ्टी आउट ऑफ थर्टी फाइव जो है वो एक एवरेज स्कोर है। और रेंज जो रही है हमारी वो रही है फिफ्टीन से फोर्टी थ्री मार्क्स, ठीक है, यानी कि कम नंबर सबसे कम फिफ्टीन मार्क्स भी आए हैं आउट ऑफ फिफ्टीन। तो जिनके भी आए हैं, मैं यहाँ पे नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन आप इस पर गौर करें। आप लोगों ने सवाल मुझसे काफ़ी पूछे थे कि सर कैसे होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा, लेकिन आप देख सकते हैं आपका रिपोर्ट कार्ड आपके सामने है। फिफ्टी में से फिफ्टीन मार्क्स जो हैं वो अनएक्सेप्टेबल हैं, बिल्कुल बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है वो इस तरह के मार्क्स, प्रोवाइडेड कि हम लोग सब लोग मेहनत कर रहे हैं, आप पढ़ भी रहे हैं, आप टाइम भी दे रहे हैं, उसके बाद पंद्रह नंबर जो है वो मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकता। उसके बाद हाईएस्ट मार्क्स जो है वो फोर्टी थ्री मार्क्स आए हैं, ठीक है, और ये फिफ्टी में से ही हैं। फोर्टी थ्री मार्क्स जो हैं वो आप मान के चलो सात नंबर का अंतराल है यहाँ पर, सेवेंटी सॉरी सेवन मार्क्स का है। और अगर ये आप UGC NET के पैटर्न पे चले जाएँ तो मोटा मोटा अगर देखें वहाँ पे एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है, तो फोर्टीन मार्क्स का यहाँ पर गैप है, ठीक है। और प्रोवाइडेड अभी हमने एक ही यूनिट की है, एक ही यूनिट का हमने अप्रॉक्सीमेटली full course का टेस्ट लिया है, तो forty three marks it is good, लेकिन it's not great. ये अच्छे हैं, ये बहुत अच्छे नहीं हैं, मैं कह रहा हूँ ये अच्छे मार्क्स हैं। uh, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि भाई इस बार जो हमारा बैच है, ठीक है, इस बार इस बैच से फिफ्टी में से अराउंड फोर्टी मार्क्स जो हैं, फोर्टी से फोर्टी फाइव मार्क्स जो हैं वो सबके आने चाहिए थे, ठीक है। जो रो जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जो टॉपर्स जो जो टॉपर्स हैं वो तो कर ही रहे हैं अच्छा परफॉर्म, टॉपर्स ने थोड़ा अंडर परफॉर्म किया मेरे हिसाब से, ठीक है, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स मार्क्स तो टॉपर्स के आने ही चाहिए, लेकिन जो बाकी है जो बहुत ज़्यादा अच्छा पोटेंशियल रखते हैं, जो लोग नेट और जेआरएफ दोनों क्लियर करने का पोटेंशियल रखते हैं, जिन लोगों ने ये इंटरेस्ट जताया कि सर हमें आपसे पढ़ना है, आप लोगों से भी मैं कह रहा हूँ जितने भी नाम आप जानते हैं तमाम हैं, ठीक है, आप अपना स्कोर जानते हैं, मैं यहाँ पे किसी का नेमिंग नहीं करना चाहता, लेकिन आप जानते हैं ये बात कि आप लोग स्कोर अच्छा कर सकते हैं, आप लोग करते आ रहे हैं, ठीक है। स्कोर आपका स्कोर जो है वो सिक्सटी से सेवेंटी के बीच में रहा है, लेकिन इस बार मैं चाह रहा था कि कुछ, क्योंकि क्वेश्चन कुछ रिपीट थे तो आपका स्कोर अराउंड फोर्टी तो होना ही चाहिए था। तो जिन लोगों से मैंने एक्सपेक्ट किया उनके मार्क्स थर्टी फाइव थर्टी सेवन marks थे, ठीक है, और फोर्टी मार्क्स जो हैं वो नॉर्मली नहीं आ पाए। मैं एवरेज मार्क्स मान के चल रहा था कि भाई 40 नंबर तो आने ही चाहिए, ऑल दो 10 मार्क्स का अंतराल जो होता है वो नहीं होना चाहिए। मैंने आपको पहले भी कहा था कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी टेस्ट हो आपका, और उस टेस्ट से आपके ज़्यादा से ज़्यादा मान के चलो 5 मार्क्स जो है वो कटने चाहिए। ये आपका टारगेट होना चाहिए कि भाई 5 मार्क्स से ज़्यादा मैं नहीं कटवा सकता। अगर 5 से ज़्यादा मैं कटवा रहा हूँ तो मतलब मेरा सिलेक्शन रुक रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अच्छे डिसेंट अमाउंट ऑफ नंबर का अराउंड 15 मार्क्स का यहाँ पे गैप है। उसके बाद आप हाईएस्ट भी देखेंगे तो ये टेस्ट देखो डिमोटिवेट करने वाली बात नहीं है, पर अगर मैं आप लोगों को पुश नहीं करूँगा तो फिर कौन करेगा, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये जैसे मैं कह रहा हूँ हमारा जो ये बैच है, ठीक है, ये मेरे लिए फिर उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जितनी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मेरा काम है आपको पढ़ाना, आपको ट्रेन करना, आपको गाइड करना, आपकी जितनी भी समस्याएं हैं उसको दूर करना, लेकिन एट दी एंड पढ़ना आपको ही पड़ेगा। काफ़ी सारे लोगों ने टेस्ट नहीं दिया है, मैंने देखा हमारे क्लास की स्ट्रेंथ 15 नहीं है, अभी तक मेरे पास सिर्फ 15 रिस्पॉन्स आए हैं, ठीक है। हमारी क्लास की जो स्ट्रेंथ है वो 15 से ज़्यादा है, ये बात आप जानते हैं। तो जिन लोगों ने टेस्ट अभी नहीं दिया है, आप पता नहीं किसका वेट कर रहे हैं, या बस आप एक बार फीस दे के हो गए कि सर अब तो सर करा देंगे, सर की जिम्मेदारी है सिलेक्शन कराना। ऐसा कभी भी नहीं होता है, ऐसा कहीं भी नहीं होता है, ठीक है। एट दी एंड अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो वो आप हैं जिसको काम करना पड़ेगा, वो आप हैं जिसको उस रास्ते पे चलना पड़ेगा। हम रास्ता दिखा सकते हैं, हम गाइड कर सकते हैं, मैं आपके रास्ते को आसान बना सकता हूँ, ये भी मैं कर सकता हूँ, लेकिन उस रास्ते पे तो आप ही को चलना पड़ेगा गाइस। तो अगर आप वो नहीं कर रहे हैं तो समस्या है, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ गाइस कि ये जो हमारा बैच है, ये हमारा पहला बैच है, ये मेरे लिए बहुत स्पेशल है और ये बैच जो है मेरे लिए काफ़ी दिल के करीब भी है। आप सारे जो स्टूडेंट्स हैं, जितने भी कैंडिडेट्स इसके अंदर हैं, वो सब पोटेंशियल रखते हैं। ये मैंने आकलन किया है, आप लोग के मार्क्स देखे हैं, YouTube पे मैंने आपको देखा है, आप सब लोग पोटेंशियल रखते हैं कि आप नेट निकाल सकते हैं और जेआरएफ भी निकाल सकते हैं। आप सबके अंदर पोटेंशियल है, बात सिर्फ उतनी सी है कि आपको ट्रेन करना है। तो जो ये मार्क्स आए हैं मैं उससे सेटिस्फाइड नहीं हूँ, मैं पहले बता दूँ, चाहे वो टॉपर्स हों, टॉपर्स की जो टॉपर्स हैं हमारे लास्ट में रिवील करेंगे कौन है, चाहे वो जितने भी आपके जो नंबर आ रहे हैं, जो बाकी के परफॉर्मर्स हैं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोगों ने बहुत बकवास परफॉर्म किया है या बिल्कुल घटिया परफॉर्म किया है, लेकिन जितना परफॉर्म किया है वो आपके पोटेंशियल से कम है, ये बात आप ध्यान रखें। आपका पोटेंशियल से काफ़ी ऊपर है, तो थोड़ा अटेंटिव हो गए, ठीक है। मैंने देखा कि ऑलमोस्ट जो है हमारे जो बैच की स्ट्रेंथ है उसमें 35 से 30 से 35 नंबर तो सब लोगों के आ ही रहे हैं। अब नेक्स्ट जो 10 क्वेश्चन है वही तो क्वेश्चन थे आप जो आपको सिलेक्शन दिलाएंगे, वहीं पे तो आपको एक्स्ट्रा अटेंटिव होना था, वहीं पर आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना था, वहीं पे आपको थोड़ा रुकना था। टाइमर मैंने वैसे भी नहीं लगा रखा है, ठीक है, अभी मैं आपको प्रेशर में नहीं डाल रहा हूँ। पहले मैं यही चाह रहा हूँ कि भाई आपको क्वेश्चन आने के बाद आप क्वेश्चन को कॉम्प्रिहेंड करना सीखिए, क्वेश्चन ट्रिकी आए तो आप उसको कैसे करेंगे, तो वो सारी चीज़ें देखनी थी। ऐसा नहीं कि बस सवाल आया और आपने धना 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 ए बी सी डी लगाना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं होता। ये मैथ्स का सवाल नहीं है, ना ये जीके का सवाल है, ये geography है। क्वेश्चन आपको पढ़ना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। तो बहरहाल कोई बात नहीं, आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग नेक्स्ट टेस्ट में कुछ करेंगे और इस वीडियो के एंड में भी मैं थोड़ा सा आपको मोटिवेट करूँगा और थोड़ा मैं बताऊँगा और हम क्या कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। हम लोग आप डिस्कस करने वाले हैं 50 क्वेश्चन के 50 क्वेश्चन। यहाँ पे आपका रिवीजन भी होगा, एक तरीके से पूरे यूनिट का रिवीजन भी हो जाएगा, आपका मोटा मोटा जो भी होना था, और जो भी डाउट्स आपके हैं, जिन लोगों ने मुझे मैसेज किए कि सर ये क्यों नहीं हुआ, वो क्यों नहीं हुआ, वो सब भी क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number one, question number one था कि when the population of a nation is above its carrying capacity, तो इसमें आंसर क्या होगा। अब इसमें 90% लोगों ने इसका आंसर गलत किया है, पहला ही क्वेश्चन गलत कर दिया आप लोगों ने। इसमें काफ़ी सारे लोगों ने मुझे बोला कि sir population above carrying capacity मतलब कि भाई बर्थ रेट ज़्यादा होनी चाहिए और डेथ रेट कम होनी चाहिए। पर क्या मैंने आपको इस तरह से पढ़ाया था, आप ध्यान करो, मैंने ये कहा था कि जब पॉपुलेशन अपनी कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर जाती है तो फिर क्या होता है देश के अंदर। इस ओरिएंटेशन से, इस लुकआउट से मैंने आपको पढ़ाया था। Population above its carrying capacity का मतलब ही यही है ऑटोमेटिकली कि भाई वहाँ पे बर्थ रेट ज़्यादा है। लेकिन फिर क्या होता है जब कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर चली जाती है पॉपुलेशन, तो क्या होता है, इसलिए यहाँ पे देन लिखा हुआ था, तो मैंने यहाँ पे देन व्हाट हैपेंड नहीं लिखा, इतना तो आपको समझना पड़ेगा। अगर पॉपुलेशन किसी देश की उसकी कैरिंग कैपेसिटी से ज़्यादा चली जाती है तो फिर वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर बर्थ रेट कम हो जाती है। इसलिए इसका बी आंसर होगा, बर्थ रेट कम हो जाती है और डेथ रेट जो है वो नॉर्मली जिस रेट से वो चलती है, बर्थ्स कम हो जाती है। यहाँ पे आप देखोगे, देखो ये हमने देखा था, ये जो डॉटेड लाइन है ये कैरिंग कैपेसिटी है, ठीक है। ये जहाँ पर जो है पॉपुलेशन, ये ये जो आप ग्राफ देख रहे हो ये इसका कैरिंग कैपेसिटी से नीचे है, लेकिन ये लाइन से अगर ऊपर चलेगी तो ये कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर है। फिर यहाँ पे मैंने आपको दो केसेस भी बताए थे कि अगर कैरिंग कैपेसिटी से नीचे है अगर पॉपुलेशन तो birth rate exceed death rates, लेकिन अगर कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर है population but if it increases too much and rise above the carrying capacity, तब डेथ रेट एक्सीड्स करते हैं बर्थ रेट को। यानी कि यहाँ पे आप देखोगे जो बी ऑप्शन है, death rate is greater than birth rate, ये था इसका आंसर। ठीक है, ये हमने कर लिया था क्वेश्चन, फिर भी 90% लोगों ने इसको गलत किया है। तो ये मुझे समझ भी नहीं आया, क्योंकि मैंने आपको इस तरह से तो पढ़ाया नहीं कि भाई population above its carrying capacity का मतलब ये है कि भाई बर्थ रेट ज़्यादा है, इसका तो मतलब ये नहीं है। Population above its carrying capacity का मतलब ये है कि पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है वो कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर चली गई है, देश में जनसंख्या ज़्यादा है। जनसंख्या और बर्थ रेट का मतलब सेम होता है क्या, आप बताओ। जनसंख्या का मतलब है total population, total residents. Birth rate होती है पैदावार होने की दर, इसको हम कहते हैं। तो यहाँ पे बोला था पैदावार होने की दर जब कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर चली जाती है पॉपुलेशन तो वो दर कम होती है या ज्यादा होती है। जब कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर चली जाएगी तो वो दर ऑटोमेटिकली कम हो जाती है, क्योंकि एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज पे प्रेशर पड़ता है, देश ऑटोमेटिकली समझने लगता है कि भाई इस एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्क पे इतनी ज़्यादा जनसंख्या को हम नहीं संभाल सकते। ठीक है, इसलिए बर्थ रेट जो होती है वो लेस होती है और डेथ रेट जो होती है वो जितनी जिस रेट पे थी वो ज़्यादा होती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये क्वेश्चन गलत नहीं करना था आपको, लेकिन फिर भी आपने किया। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। और जिन भी लोगों ने मुझे मैसेज किए थे कि सर ये कैसे हो गया, आ, शायद गलत है, गलत नहीं है। कुछ जगह इस टेस्ट के अंदर कुछ जगह टेक्निकल ग्लिच थे जिसको मैंने रेक्टिफाई कर दिया है। अगर आपने उसका सही आंसर दिया है, वो अगर वो गलत बताया था उसने तो वो रेक्टिफाई हो गया, आपके मार्क्स एड ऑन हो गए। अभी मैं जो डिस्कस करने वाला हूँ पचास के पचास क्वेश्चन वो सारे सही हैं। अगर आपने वो रिस्पॉन्स दिया है तो उसके आपके मार्क्स ऐड हुए हैं। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
ये। और जब पॉपुलेशन जो होती है वो कैरिंग कैपेसिटी पर आ जाती है तो फिर क्या होता है, तब ये सिचुएशन बनती है। आप यहाँ पे देखोगे ये बर्थ रेट और डेथ रेट बराबर हो जाती है, इसका मतलब ये होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी थी। Alright, question number 2, consider the following regarding the mortality and the infant mortality rate. अब देखो ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। मॉर्टेलिटी रेट मतलब क्या होता है, number of deaths per thousand life for a given year, ठीक है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट मतलब कोई भी जब न्यू बॉर्न बेबी है अगर वो एक साल से पहले मर रहा है तो उसकी क्या दर है। तो अगर हम यहाँ पे देखें, जहाँ पे जो ऑप्शंस थे आप यहाँ पे देखोगे, पहला था कि decrease in the one leads to decrease in other, increase in the one leads to decrease in other, decrease in the one leads to increase in other. यानी कि जो नीचे के दो ऑप्शन हैं ये इनवर्स रिलेशनशिप बता रहे हैं, लेकिन जो पहला ऑप्शन है वो बता रहा है कि अगर मॉर्टेलिटी रेट कम होती है, यानी कि मरने की दर अगर कम हो रही है तो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट के अंदर भी डिक्लाइन हमें देखने को मिलता है। तो मरने की दर हम कब कम मानते हैं भाई, मरने की दर हम तब हम कम मानते हैं भाई जहाँ पर मेडिकल फैसिलिटीज अच्छी हो, ठीक है, जहाँ पर एजुकेशन अच्छा हो, जहाँ पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो, ठीक है, जहाँ पर लिटरेसी रेट अच्छी हो, ठीक है, जहाँ पर सैनिटेशन अच्छा हो, ठीक है, पूरा जो हेल्थ फ्रेमवर्क है जो थोड़ा ठीक होता है, जो हमारे second stage of demographic transition में हमने देखा कि भाई मॉर्टेलिटी रेट डिक्लाइन हुई, क्यों? क्योंकि पैंडेमिक, एपिडेमिक और सैनिटेशन, मेडिकल फैसिलिटीज, वैक्सीन ये सब आ गई थी। तो अगर मॉर्टेलिटी रेट हो रही है तो ऑटोमेटिकली उसका एक आपको इंपैक्ट देखने को मिलेगा कि भाई इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट भी कम होगी। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट बढ़ तो नहीं सकती कि अगर मॉर्टेलिटी रेट आपकी इंक्रीज हुई है, यानी कि मरने की अगर जो है वो रेट बढ़ रही है तो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कम हो जाएगी, ऐसा तो होता ही नहीं है, ये तो बिल्कुल ही अपोजिट हो गया। और अगर मॉर्टेलिटी रेट कम हो रही है यानी कि मरने की दर अगर कम हो रही है तो फिर इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट बढ़ जाएगा, ये तो हो ही नहीं सकता। तो इसका जो नियरेस्ट आंसर है वो ये बनता है कि अगर मॉर्टेलिटी रेट कम हो रही है और इसका ध्यान से देखें, कोई इसका एग्जाम्पल हम देखें कि भाई improvement in the health infrastructure अगर है तो फिर इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट ऑटोमेटिकली कम होगी, क्योंकि जो न्यू बॉर्न बेबी है उसको ही वही सारी हेल्थ फैसिलिटीज मिल रही हैं, उसको एक अच्छा सैनिटेशन मिल रहा है, अच्छे उसको वैक्सीन लग रहे हैं, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उस पर अच्छे से लग रहा है, इसलिए इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट भी कम होगी। तो ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन था मेरे हिसाब से, तो इसमें कोई ऐसा लॉजिक आपको ढूंढना नहीं था, क्योंकि बाकी के जितने भी ऑप्शन है वो सारे जो है आप देखोगे वो बिल्कुल आउट ऑफ द लीग आप देख सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। Question number 3, who were the first migrants from Europe to South America. अब देखो गाइस, इस तरह के क्वेश्चन को ऑल्दो मैं पढ़ा दूंगा, चलो ठीक है, मैंने इस टेस्ट के अंदर ये भी कोशिश की कि मैं ये देखना चाह रहा था कि क्या आप लोगों ने मुझसे जुड़ने से पहले इस पेपर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखा भी है या नहीं देखा है, ठीक है, और आपने अपने लेवल पे कुछ स्टडी की है नहीं की है। ये मैंने यहाँ भी टेस्ट किया था कि आप लोग जो है मुझसे पढ़ने के बाद कुछ और पढ़ते हैं एक्स्ट्रा, या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप करते भी हैं ढंग से, जो मैं बार बार टिप्स देता रहता हूँ, स्ट्रैटेजी देता रहता हूँ, ट्वेंटी ईयर स्ट्रैटेजी देता रहता हूँ, तो आप लोग उसको फॉलो कर भी रहे हैं नहीं कर रहे। इसलिए कुछ क्वेश्चंस मैंने ऐसे भी दिए जो मैंने नहीं पढ़ा है, लेकिन वो क्वेश्चन आपको आने चाहिए क्योंकि ugcnet में आते हैं और वो कॉमन सेंस वाले क्वेश्चंस हैं। अब देखो यूरोपियन जितने भी हैं इन सब इन सब लोगों ने पूरे दुनिया पे राज किया, ब्रिटिशर्स हो गए, चाहे फ्रेंच हो गए, चाहे पोर्चुगीज हो गए, ठीक है, सब लोगों ने जाकर इंपीरियलिज्म, कॉलोनियलिज्म किया है, ठीक है। साउथ अमेरिका की अगर बात करें तो वहां पर आप देखोगे नॉर्मली अगर आपने एक ट्रेंड देखा हो, लैटिन पीपल का अगर आपने सुना हो, आपने ये नॉर्मली मूवीज वगैरह देखी हो, तो आपको नॉर्मली देखने को मिलेगा साउथ अमेरिका पर लोग बाग स्पेनिश बोलते हैं, ठीक है, वहां पर लोग बाग स्पेनिश बोलते हैं। जी हाँ, नॉर्थ अमेरिका में इंग्लिश बोली जाती है, अमेरिकन इंग्लिश, लेकिन साउथ अमेरिका में चाहे वो ब्राजील हो, ठीक है, आप ब्राजीलियन सॉन्ग सुन लो, ठीक है, आप डेस्पासिटो एक बहुत गाना चला था, मैं आउट ऑफ द लीग बोल रहा हूँ, लेकिन ये गाना चला था, पोर्टो रिको का है वो, उसका कुछ साउथ अमेरिकन टच है, ठीक है, साउथ अमेरिका से थोड़ा ऊपर ही है। इस तरह के सॉन्ग जो बहुत ट्रेंडिंग में चलते हैं, ऑल तो वो लोग जो होते हैं वो इंग्लिश जैसे लगते हैं, अमेरिकन जैसे लगते हैं, लेकिन उन्होंने सारे गाने स्पेनिश है, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर आप कॉमन सेंस लगाते हो तो आपको लगता है कि देखो पोर्चुगीज फ्रेंच ब्रिटिशर्स तो होगा ही नहीं, फ्रेंच भी नहीं हो सकता। हाँ, इसमें से नन ऑफ दिस हो सकता है, क्योंकि साउथ अमेरिकन जो हैं जितने भी वो नॉर्मली स्पेनिश बोलते हैं, जो चाहे वो आपके ब्राजील के हो गए, चाहे वो पैराग्वे के हो गए, उरुग्वे के हो गए, वो सारे स्पेनिश बोलते हैं। तो स्पेनर्स जो थे वो पहले माइग्रेंट्स थे जो यूरोप से साउथ अमेरिका में आए थे, ये बात आपको ध्यान रखनी है। Alright, question number 4, which among the following is not a positive check according to the Malthus. ये बोला है कि पॉजिटिव चेक क्या नहीं है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए था क्योंकि ये क्वेश्चन हमने 2-3 बार किया है, इसमें भी काफी लोगों ने गलती की है, ठीक है। वॉर्स कैसे हो सकता है? वॉर्स का हमने देखा था, wars is a positive check, poverty is a positive check, lack of food is a positive check. Preventive check के अंदर तो हम क्या क्या कर सकते हैं कि भाई हम डिले मैरिजेस करें, हम सेलिबेसी करें, ठीक है, और, और जितने भी प्रिवेंटिव चेक्स बताए थे इसके अंदर कि भाई मॉरल वैल्यूज रखें, हम मॉरल रेस्ट्रेंट करें, इन सब चीज़ों से, वो हमारे प्रिवेंटिव चेक्स थे। तो लो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन तो बिल्कुल आउट ऑफ द लीग है, इसमें से तो बैठता ही नहीं है। चेक की बात हो रही है यहाँ पर, ये तो कुछ एक, एक मेजरमेंट बता रहा है लो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन, तो ये तो बिल्कुल ही समझ में आ रहा है आउट वन आउट है, तो ये आपका सही हो जाना चाहिए था सब लोगों का, लेकिन ये सब लोगों का सही नहीं हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं अब आपको ये भी बता रहा हूँ कि भाई क्वेश्चन अगर आपको आ रहा है, आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो आप बाकी के ऑप्शंस भी देखिए। Positive check, war, poverty, lack of food, ये कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि हाँ ये रोक सकते हैं पॉपुलेशन को बढ़ने से, लेकिन लो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन अपने आप में एक मेजरमेंट है, वो कैसे रोकेगा पॉपुलेशन को बढ़ने के लिए? इसलिए ये काफी लोगों ने वॉर दिया है, कुछ लोगों ने पॉवर्टी दिया है, लेकिन ये नहीं है। इसका आंसर जो होगा वो लो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन होगा। Low population density is not a positive check given by the Malthus. Alright, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये इसका डायग्राम है, यहाँ पर उसका पूरी थ्योरी दे रखी है। यहाँ पर प्रिवेंटिव एंड पॉजिटिव चेक है। प्रिवेंटिव चेक के अंदर डिलेड मैरिजेस है, चेस्टिटी है, मॉरल रेस्ट्रेंट्स हैं, और उसके बाद पॉजिटिव चेक के अंदर आप यहाँ पे देखो फेमिन्स, एपिडेमिक्स, वॉर्स, ये सब आते हैं, ठीक है। लो डेंसिटी पॉपुलेशन इस पूरी थ्योरी में कहीं भी नहीं है, और ये थ्योरी बता दी कि भाई अगर आपने पॉपुलेशन को चेक नहीं किया और अगर वो फूड सप्लाई जो है उससे बिल्कुल कम रह गई तो फिर इस तरह के इंबैलेंस क्रिएट होते हैं, जिसकी वजह से जो होता है पूरी कंट्री जो है वो माल्थस ट्रैप में चली जाती है। यही इसकी थ्योरी है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। Alright, question number 5, according to Ricardo when the wage rate increases then the population क्या होता है? तो ये मैंने रिकार्डो की थ्योरी से क्वेश्चन दिया था, सिंपल सा क्वेश्चन मैंने आपको दिया था कि भाई अगर वेज रेट बढ़ती है तो फिर पॉपुलेशन पे क्या इंपैक्ट पड़ता है उसका, तो पॉपुलेशन इंक्रीज होती है हमेशा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर आप ग्राफ देखोगे, देखो ये पूरा ग्राफ है, यहाँ पर अमाउंट ऑफ लेबर है एक्स एक्सिस पर, यहाँ पर वेज रेट है। ये जो आप ग्राफ देख रहे हो ऊपर से नीचे तक, ये एक downward sloping negatively sloped graph है फॉर डिमांड ऑफ लेबर। ये इसका हायर लेवल है, ये इसका लोअर लेवल है। और ये जो आप अपवर्ड स्लोपिंग देख रहे हो ये सप्लाई कर्व है, ये जो है वो पॉजिटिवली स्लोप्ड है क्योंकि ये नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, ये ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। अब इसने बोला था कि भाई अगर मार्केट में अगर वेज रेट बढ़ जाती है, 10 से अगर 100 वेज रेट हो जाती है, तो यहाँ पे आप देखोगे अगर वेज रेट 10 से 100 हो रही है, 10 से थी, उसके बाद अगर मार्केट में वेज रेट बढ़ गई तो उस वेज रेट को पूरा करने के लिए पॉपुलेशन जो होगी वो देखो कितनी होगी, वो अराउंड 200 होगी, ठीक है। जब 10 पॉपुलेशन, जब 10 वेज रेट थी तो पॉपुलेशन कितनी थी, 10 लोगों की थी। जैसे ही वेज रेट बढ़ी, ठीक है, तो 10 से 200 डायरेक्ट पॉपुलेशन बढ़ गई। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और उसके बाद जैसी पॉपुलेशन ओवर सप्लाइड हो गई पॉपुलेशन की, यानी कि मेरे को डिमांड 100 लोगों की थी लेकिन अगर सप्लाई जो है वो 200 लोगों की हो गई तो ये जो 100 लोग जो एक्स्ट्रा हैं ये ओवर सप्लाइड हैं, तो फिर क्या होगा, ऑटोमेटिकली पॉपुलेशन जो होगी वो डिक्लाइन होना शुरू हो जाएगी। ये मैंने आपको बताया था। इस तरह से जो है पूरी थ्योरी थी कि भाई अगर कैपिटल एक्यूमुलेशन बढ़ता है तो पॉपुलेशन बढ़ती है, यानी कि वेज रेट अगर बढ़ रही है, यानी कि वेज रेट जब कब आप कब बढ़ाते हो, आप ज़्यादा वेज रेट कब देना चाहते हो, जब मार्केट के अंदर डिमांड ऑफ लेबर नहीं है, तो उस बढ़ी हुई वेज रेट का लाभ उठाने के लिए लोग बाग रिप्रोड्यूस करते हैं, इसलिए पॉपुलेशन देखो इस तरह से बढ़ती है, शूटअप करती है। और इस बढ़ी हुई वेज रेट को बढ़ाने के लिए देखो इतने लोग जो हैं वो इतने लोग रिप्रोड्यूस हो जाते हैं, इसलिए 200 लोग बता रहे हैं। जैसे ये पॉपुलेशन जो है, सॉरी, जैसे ये वेज रेट कम होती है, 100 से 10 पे वापस आती है, तो वापस से आप देखोगे यहाँ पर ये देखो वापस से ये रिवर्स होके 200 से 10 लोग हो गए वापस से, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये इसका नेगेटिव रिलेशन हमने देखा था यहाँ पर, तो ये आपको सही करना था, ठीक है, इसमें कुछ ऐसा नहीं था, पर चलिए ठीक है, I think आपको समझ में आ गया होगा कि भाई इसका सही आंसर अब क्या है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो था वो इसी से रिलेटेड था। यहाँ पे आप देखोगे which among the following propose the positive relation between the rate of capital accumulation and population. ये क्वेश्चन अभी हमने किया है, ये लास्ट लास्ट क्वेश्चन हमने किया रिकार्डो की थ्योरी से। इसी ने बताया था कि भाई कैपिटल एक्यूमुलेशन और पॉपुलेशन का एक पॉजिटिव रिलेशन है। जब पूंजीवाद बढ़ता है तो पूंजीवाद बढ़ने से पैसा आता है, पैसा आता है तो भाई लेबर रेट जो है, जो वेज रेट है वो बढ़ जाती है। अब इस बढ़ी हुई वेज रेट को लाभ उठाने के लिए लोग बाग रिप्रोड्यूस करते हैं ताकि सब लोगों को वह जो है वो 100 रुपये मिले, और इस रिप्रोडक्शन से जो है पॉपुलेशन बढ़ती है। इसलिए कैपिटल एक्यूमुलेशन का, पूंजीवाद का या पूंजी के बढ़ने का पॉपुलेशन से एक डायरेक्ट रिलेशन है, ये रिकार्डो ने बताया था, इसलिए इनमें से कोई भी नहीं होगा। डी इसका आंसर होगा, नन ऑफ this, Ricardo जो है इसका आंसर है। ये भी कुछ लोगों ने गलत किया, जबकि दोनों क्वेश्चन जो है आपस में चिपके हुए थे, ये वाला को ध्यान रखनी है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ये जो मैं वीडियो बनाता हूँ उसका पूरा पूरा मोटिव ये है कि आप लोगों को चीज़ें ध्यान रखनी है गाइस, ठीक है। ऑलराइट, फिर क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं। Which among the following revise the demographic transition theory. इसको सब लोगों ने सही दिया, ऑलमोस्ट सब लोगों ने सही दिया है। फ्रैंक डब्ल्यू नोटिस्टीन जो है इन्होंने इसको रिवाइज किया था 1945 में, और थॉम्सन ने इसको जो है वो थ्योरी जनरेट की थी। Question number 8, which among the following about the total fertility rate is not correct. Total fertility rate के लिए इनमें से क्या सही नहीं है ये आपको बताना था, और इसमें शायद एक टेक्निकल ग्लिच था, पहले ये शायद ऑल करेक्ट बता रहा था लेकिन नहीं, ऑल करेक्ट नहीं होगा। इसका आंसर मैं बताता हूँ क्या है। जिन लोगों ने ऑल करेक्ट नहीं देखे, अगर सी दिया है उन लोगों का सही है और वो मार्क्स एड ऑन हो गए हैं, ठीक है। तो ये बोलता है टोटल फर्टिलिटी रेट इनमें से जो है उसके बारे में कुछ चीज़ें दे रखी है, उनमें से क्या सही नहीं है। तो total fertility rate is the average number of children born by women, ये बिल्कुल ठीक है। वुमेन के द्वारा पूरे उसके जीवन काल में जितने भी उसने बच्चे पैदा किए हैं वो होता है टोटल फर्टिलिटी रेट। लेकिन ड्यूरिंग हर फर्टाइल एज 18 से 30 ये नहीं होता। इसके अंदर लाइफ टाइम वाला क्लॉज ऐड होता है कि भाई average number of children born by women during his entire life life period, entire life cycle. ये फर्टिलिटी एज का क्लॉज इसके अंदर नहीं होता है, इसीलिए इसको टोटल फर्टिलिटी रेट कहा जाता है। कोई भी महिला है उसके पूरे जीवन काल में उसने कितने बच्चे रिप्रोड्यूस किए, उसका जो एवरेज होता है उसको हम टोटल फर्टिलिटी रेट कहते हैं। तो ये इसका जो है वो सही नहीं था, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। ये बात आपको ध्यान रखनी है। Question number nine, which among the following is not a demographic determinant of fertility rate. अब इसमें भी काफी लोगों को कंफ्यूजन हो गया। ये जब हम फर्टिलिटी रेट अब जब हम पढ़ेंगे लास्ट लेक्चर जब हम पढ़ेंगे, मैं ये सारी चीज़ें आपको ब्रीफ कर दूंगा। ये चीज़ें जो अब रह गई हैं इस यूनिट के अंदर वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, उसमें बस आपको एक मोटा मोटा गाइड करना और आप समझ जाएंगे। तो ये बोलता है कि भाई फर्टिलिटी रेट के कुछ डिटर्मिनेंट्स होते हैं, ठीक है, कुछ सोशियो इकोनॉमिक होते हैं, कुछ इकोनॉमिक होते हैं, कुछ डेमोग्राफिक होते हैं। तो इनमें से क्या डेमोग्राफिक नहीं है? तो काफ़ी सारे लोगों ने अर्बनाइजेशन को देखकर बोला होगा कि यार ये नहीं है, ठीक है, और आपने सी इसको करेक्ट कर दिया होगा, लेकिन ये सही ये सही नहीं है। इसका आंसर होगा all correct. Urbanization is also a demographic determinant of fertility rate. अब मैं आपको बताता हूँ कैसे अर्बनाइजेशन से फर्टिलिटी रेट्स के अंदर कैसे फर्क पड़ता है, यानी कि पैदावार होना, यानी कि रिप्रोड्यूस करने वाली जो रेट है उसमें कैसे फर्क पड़ता है। अर्बनाइजेशन बढ़ेगा मतलब लोग बाग रूरल से अर्बन एरियाज के अंदर आएंगे। रूरल से अर्बन एरियाज के अंदर जब आप लोग बाग आते हैं तो वो अपनी पूरी फैमिली को लेकर नहीं आते, ठीक है, यानी कि एक शहर में रहने वाला इंसान जो है वो एक छोटी फैमिली साइज चाहता है। वो चाहता है कि भाई हम दो हमारे दो हों या हम दो हमारे एक हो, आजकल ये चल रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि शहरों के अंदर आप देखोगे कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत ज़्यादा है, कि आपको हाउस रेंट देना पड़ता है, घर खरीदना पड़ता है, बिल होते हैं, हर तरह की चीज़ें होती हैं, आने जाने के आपके पास साधन होते हैं, पेट्रोल का प्राइस लगता है, सारी चीज़ें होती है उसके अंदर। जो आप सर्विसेज अवेल करते हैं सबका खर्चा बढ़ जाता है। गाँव में ऐसा नहीं होता, गाँव के अंदर जो जीवन होता है थोड़ा सा बिल्कुल ऑर्थोडॉक्स होता है। तो अर्बनाइजेशन जैसे जैसे बढ़ेगा लोगों की पेइंग कैपेसिटी बढ़ती है, लेकिन वही पेइंग कैपेसिटी से उन पर लोड भी आता है। तो लोग बाग क्या चाहते हैं कि मैं अपनी फैमिली साइज को छोटा करूं, इसलिए आप देखेंगे अभी फैमिली साइज छोटा हो गया है। इसीलिए अर्बनाइजेशन अगर बढ़ता है तो फर्टिलिटी रेट ऑटोमेटिकली कम होती है। जो लोग पहले चार बच्चे कर रहे थे वो दो बच्चे पैदा करते हैं, या जो दो अभी करते थे हमारे पेरेंट्स जो दो करते थे, अब हम हमारी जनरेशन एक एक बच्चा ही पैदा करेंगे शायद, ये वाली बात है। तो अर्बनाइजेशन भी एक डेमोग्राफिक डिटर्मिनेंट है फर्टिलिटी रेट के अंदर, ये बात आपको ध्यान रखनी है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, इसलिए सारे जो है वो करेक्ट होंगे। Urbanization is also a demographic determinant of fertility rate. Question number ten, which among the following is not in the laws of migration of Ravenstein. अब इस तरह के question guys ten laws of migration हमने पढ़े थे, पहला ही ये मॉडल था माइग्रेशन का, टेन लॉज इसके अंदर हमने देखे थे। तो इस तरह के क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते, ये हमने बहुत बार कर लिए हैं, इस तरह के क्वेश्चन आप नहीं कर सकते गलत। तो देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, which among the following is not in the laws of the migration of the Ravenstein, excuse me. तो इसमें से पूछा था कि भाई कौन सा नहीं है, ठीक है। तो डिस्टेंस डीके लॉ इसके अंदर था, स्टेप माइग्रेशन इसके अंदर था, और प्रीपोंडरेंस ऑफ द फीमेल्स भी इसके अंदर था, लेकिन size and population of settlement जैसा कोई भी रिलेशन हमने नहीं देखा है रेविस्टीन के अंदर, क्योंकि ये माइग्रेशन को बता ही नहीं रहा है। मैंने इतना ईजी ऑप्शन बनाया था आपके लिए कि आपको बस ये बताना था कि रेविस्टीन के लॉज ऑफ माइग्रेशन में इनमें से क्या फिट नहीं बैठता है। तो डिस्टेंस डीके लॉ तो बैठता ही बैठता है, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा माइग्रेशन कम होगा। स्टेप माइग्रेशन की भी माइग्रेशन स्टेप पेस के अंदर होता है, पहले विलेज वाले हैमले, हैमलेट वाले विलेज में जाते हैं, विलेज वाले टाउन में जाते हैं, टाउन वाले सिटी में जाते हैं, सिटी वाले मेट्रोपॉलिटन में जाते हैं। इस तरह से माइग्रेशन बढ़ता है, ठीक है। और प्रीपॉन्डरेंस ऑफ फीमेल्स हमने यहाँ पे देखा था कि भाई फीमेल जो है जेंडर का भी फर्क पड़ता है माइग्रेशन के अंदर, लेकिन size and population of settlements का ये मैंने कहीं भी नहीं बताया था, इसलिए ये ऑड वन आउट हो जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन आप कैसे गलत कर सकते हैं? इस तरह के क्वेश्चन अगर आपको नहीं भी आ रहे हैं तो पहले आप ऑप्शन देखिए और देखिए इसमें से ऑड वन आउट क्या बनता है। क्वेश्चन अगर आपने ढंग से पढ़ लिया है, नॉट अगर यहाँ पे लिखा हुआ है तो ऑड वन आउट क्या होगा यहाँ पे आप देखोगे ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगा। Alright, question number 11, competing migrant model was propounded by, ये फिर ठीक है आप लोगों ने सही किया है। कंपीटिंग मॉडल जो है वो इनमें से नन ऑफ these होगा क्योंकि इसको स्टॉफर ने किया था। स्टॉफर का जो इंटरवेनिंग अपॉर्चुनिटीज है उसी को ही उसने वापस से प्रपोज करके अपनी एक नई थ्योरी बना दी थी जिसका नाम है कंपीटिंग माइग्रेंट्स मॉडल। ये स्टॉफर ने दिया है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 12, ये बोलता है कि भाई इंटरवेनिंग अपॉर्चुनिटीज जो है जो स्टॉफर ने दिया उसका करेक्ट फॉर्मूला क्या है? तो उसका करेक्ट फॉर्मूला जो है गाइस इनमें से कोई भी नहीं है, ठीक है। तो मैं फॉर्मूला से भी दे सकता हूँ, यूजीसी भी दे सकता है, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। फॉर्मूला नन ऑफ these होगा, इनमें से कोई भी नहीं है। फॉर्मूला जो एग्जैक्टली वो इस तरह से है, y equals to x star upon x, जिसके अंदर x star जो है वो है number of opportunities between the two places और x जो है number of opportunities, intervening opportunities between the origin and the midway, और जो y है वो है expected number of the migrants from the place to a particular place, ठीक है। एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ माइग्रेंट जो होंगे वो होंगे number of opportunities at the destination, यानी कि जो प्लेस बी है वहां पर, और जो x होगा वो होगा ए और बी के बीच में जितनी भी अपॉर्चुनिटीज है। इससे आपको पता पड़ जाता है कि भाई माइग्रेशन होगा या कितना होगा। अगर अपॉर्चुनिटीज बढ़ेगी तो फिर जो आपकी ओरिजिनल डेस्टिनेशन थी आप वहां नहीं जाएंगे, आप किसी दूसरी डेस्टिनेशन में जाएंगे जो मिडवे के अंदर है। यही जो है इंटरवेनिंग अपॉर्चुनिटीज मॉडल था। Alright, question number 13, which among which stage of the Zelinsky model इसमें इंटरनेशनल माइग्रेशन वाज प्रोमिनेंट? कौन सी स्टेज के अंदर इंटरनेशनल माइग्रेशन वाज प्रोमिनेंट था? तो इसमें से आंसर होगा नन ऑफ these, क्योंकि इसमें जो होगी वो होगी सेकंड स्टेज, ठीक है। सेकंड स्टेज के अंदर हमने देखा था कि भाई massive movement to the cities था और यहाँ पर माइग्रेशन इंटरनेशनल जो था बहुत ज़्यादा था। ये क्वेश्चन हमने कई बार कर लिया है, बार बार ये रिवाइज हमने करा दिया है, इवन हमने YouTube पे भी ये हमने किया है। ये क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते। इस तरह की सिली मिस्टेक जो आप लोगों ने की है उसी से ही जो है आप लोगों का सिलेक्शन जो है सॉरी रुकेगा, और उसी तरह जो इस बार जो टेस्ट है उसमें आप 40 प्लस नहीं स्कोर कर पाए, आप 35 37 में ही जाके अटक गए, ठीक है। 15 नंबर का एक डिफरेंस यहाँ पे आपको देखने को मिला है, ठीक है। तो इस तरह की सिली मिस्टेक से आप बचें और क्वेश्चन ध्यान से पढ़ें। कोई टाइमर मैंने नहीं लगाया है, एग्जाम के अंदर भी 3 घंटे पर्याप्त होते हैं, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इंटरनेशनल माइग्रेशन जो है वो ज़ेलेंस्की के फेज 2 के अंदर हमने देखा था। Question number 14, which among the following model is inspired from the Newton's law of gravitation. अब इस तरह के क्वेश्चन जो है गाइस ये एग्जाम में कितने बार आ चुके हैं। अब अब ये इसमें कंप्लेन नहीं कर सकते कि सर आपने ये तो पढ़ाया नहीं। इसका जो आंसर होगा वो था कि भाई इनमें से कौन सा model Newton's law of gravitation से इंस्पायर्ड है। तो देखो लीस्ट एफर्ट मॉडल बिल्कुल भी नहीं है, इंटरवेनिंग अपॉर्चुनिटीज बिल्कुल भी नहीं है, और नन ऑफ these के चांसेस कम बनते हैं। अगर हम देखें रिटेल ट्रेड मॉडल, अगर हम देखें विलियम जे रेली का, ठीक है, ये मैंने बोला था कि भाई आ, सबसे पहले जो मॉडल लॉ ऑफ, uh, न्यूटन का जो ग्रेविटेशन लॉ है उसको सबसे पहले geography में इनकलकेट किया है विलियम जे रेली ने। उन्होंने अपना रिटेल ट्रेड ग्रेविटेशन वाला मॉडल दिया था और फिर उसी कंसेप्ट को उठा के जे क्यू स्टीवर्ट ने ग्रेविटी मॉडल बनाया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो रिटेल ट्रेड मॉडल है वो विलियम जे रेली ने दिया था और उसके अंदर उन्होंने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन का यूज किया है। यह सब पहला मॉडल था जिसके अंदर न्यूटन के लॉ को लिया गया। तो लीस्ट एफर्ट मॉडल और इंटरवेनिंग अपॉर्चुनिटीज तो वैसे भी नहीं होगा, इसलिए इसका आंसर होगा रिटेल ट्रेड मॉडल। और इसके अंदर ये साबित होता है कि आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कितने अच्छे से देखे, क्योंकि ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। रिटेल ट्रेड ग्रेविटेशन कितने बार पूछा गया है कि ये मॉडल किसने दिया है, ये मॉडल किससे इंस्पायर्ड है, कौन सी थ्योरी से है, ये बहुत बार पूछा गया है। इसको बस मैंने तोड़ मरोड़ के एक नया क्वेश्चन बना दिया और आपके सामने प्रेजेंट किया था। तो मेरे पास कोई जादू की छड़ी नहीं है कि मैं छड़ी घुमाऊंगा और आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, या या जो मैं क्वेश्चंस कराऊंगा या वही आएंगे एग्जाम के अंदर, ऐसा नहीं होता है गाइस, क्योंकि मैं एनटीए नहीं हूँ, मैं आपको ट्रेन कर रहा हूँ, मैं आपको प्रिडिक्शन बता सकता हूँ, मैं आपको बता सकता हूँ देखो इस तरह के क्वेश्चन आपको पढ़ने चाहिए, तो आपको आसपास की चीज़ें खुद देखनी पड़ेंगी। ये आपका रोल है, क्योंकि आप छोटे बच्चे नहीं हैं, आप 25-26 साल के कैंडिडेट्स हैं, स्टूडेंट हैं जो बहुत टैलेंटेड हैं, जो पोटेंशियल रखते हैं, तो आपको अपनी जो विवेक है उसको इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Question number 15, the term Thanatopolis is associated with, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा डी नन ऑफ these, क्योंकि जो थैनाटोपोलिस होता है वो होता है city of death, city of crime नहीं होता। सिटी ऑफ क्राइम नेक्रोपोलिस होता है, सिटी ऑफ प्राइमरी एक्टिविटीज हम उसको पॉलिस बोलते हैं, सिटी अनफिट फॉर लिविंग जो होता है वो भी नेक्रोपोलिस होता है, ठीक है। तो सिटी ऑफ क्राइम इसके अंदर नहीं आएगा, तो डी इसका आंसर होगा। इसका आंसर था सिटी ऑफ डेथ थैनाटोपोलिस जो यूज किया था। अब हम आगे देखेंगे कि किसने यूज किया था, ठीक है। Alright, which is, uh, question number 16, which among the following is not a type of rural settlement? अब इस तरह के क्वेश्चन में भी आप फिर से कच्चा खा गए। ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मैंने उठा के थोड़ा सा इसको तोड़ मरोड़ के दिया है। अब यहाँ पे पूछा गया था कि भाई इनमें से क्या एक टाइप नहीं है रूरल सेटलमेंट का, तो इनमें से जो मोस्ट ऑड वन आउट है वो है लीनियर। कॉम्पैक्ट सेटलमेंट एक टाइप होती है, सेमी कॉम्पैक्ट एक टाइप होती है, न्यूक्लिएटेड एक टाइप होती है, हैमलेट सेटलमेंट एक टाइप होती है, डिस्पर्स सेटलमेंट एक टाइप होती है, लेकिन लीनियर सेटलमेंट टाइप नहीं होता। लीनियर सेटलमेंट एक पैटर्न होता है। Linear, square shape, rectangle, circular, oval, triangle, ये सारे पैटर्न्स होते हैं सेटलमेंट के। यहाँ पे बात हो रही है टाइप ऑफ सेटलमेंट की, भी सेटलमेंट कैसी है भाई, साथ साथ रहने वाले लोग बाग हैं या थोड़े थोड़े से दूर दूर रहने वाले लोग बाग हैं या बिल्कुल दूर दूर रहने वाले लोग बाग हैं। इस तरह के जो होते हैं क्लासिफिकेशन, उसको हम टाइप में काउंट करते हैं। Compact, semi compact, hamlet, nucleated या डिस्पर्स्ड जो होते हैं वो टाइप के अंदर आते हैं। लेकिन linear, circular, square shape, triangular, ठीक है, Y shape, cruciform, star shape, ये सारे जो है वो पैटर्न्स हैं कि भाई सेटलमेंट का शेप कैसा है, इसका पैटर्न कैसा है, वो सब पैटर्न के अंदर आते हैं गाइस। तो ये बार आप ध्यान रखें, इस तरह की सिली मिस्टेक ना करें। इसका आंसर होगा नॉट पूछा गया था, लीनियर इसका आंसर होगा। Question number 16, which among the following pattern of the rural settlement is not correctly matched. अब यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन वापस से आया है, पैटर्न से आया है। Linear houses along the roads या रेलवे लाइंस, अगर सीधी सीधी जो है आपको सेटलमेंट देखने को मिलती है वो लीनियर होता है। किसी भी रेलवे लाइन के साथ साथ चल रही है तो वो एक लीनियर कहलाएगी, किसी भी रिवर के साथ साथ चल रही है तो वो कहलाएगी, किसी भी रोड के साथ चल रही है तो वो लीनियर कहलाएगी। स्टार शेप मतलब जहां पर बहुत सारी रोड्स कन्वर्ज कर रही हैं और एक स्टार पैटर्न बना रही है, उसके अगर उस रोड्स के चारों तरफ जो है अगर सेटलमेंट्स है तो वो स्टार शेप है। ट्रायंगुलर जो है वो उसका सही आंसर नहीं है। ट्रायंगुलर में ये बोल रहा है कि भाई houses along the convergence of the two road joining the third road. ये जो है houses along the convergence of the two road joining the third road, यानी कि दो रोड का कन्वर्जेंस और एक थर्ड रोड जुड़ रही है, तो ये एक वाई शेप पैटर्न बनता है जो ट्रायंगुलर नहीं है। ट्रायंगुलर वो होता है दोस्तों जब हाउसेस जब बन रहे हैं किसी दो नदियों के संगम में बन रहे हैं, यानी कि when the houses are built along the confluence of the two river, जहां पे दो नदियां आके मिल रही है और वहां पे अगर कोई सेटलमेंट बन रही है तो फिर वो कहलाता है ट्रायंगुलर। ठीक है, इसमें काफी सारे लोगों ने नेबुलर दिया है। नेबुलर ऐसा नहीं होता, नेबुलर मतलब नेबुला की तरह होता है। नेबुलर इसका बिल्कुल सही है। जब भी हाउसिंग जो होती है वो किसी टेम्पल के चारों ओर, ठीक है, टेम्पल के चारों ओर, किसी मॉस्क के चारों ओर, किसी गुरुद्वारा के चारों ओर, किसी भी रिलीजियस प्लेस के चारों ओर जब बनती है तो उसको हम नेबुलर कहते हैं, क्योंकि इसमें सेटलमेंट ऐसे गोल गोल होते हुए बाहर निकलती है। ठीक है, ये सर्कुलर नहीं होती है। ठीक है, एक इसके अंदर आउटर रिंग होती है, फिर इनर रिंग होती है। इस तरह के सेटलमेंट जो होते हैं वो नेबुलर होते हैं। लेकिन ट्रायंगुलर जो होता है गाइस, जब वो होता है जब सेटलमेंट दो नदियों के संगम पे बन रही है, और जो वाई शेप ये होगा जब दो रोड कन्वर्ट कर रही है और एक तीसरी रोड जो है उसके अंदर आके जुड़ रही है और वहां पर जो सेटलमेंट बन रही है तो वो वाई शेप्ड होता है। तो ये जो होगा ऑड वन आउट से पूछा था, तो ट्रायंगुलर जो है it is not correctly matched. Question number 18, if the central part of the settlement is unoccupied by the people then the settlement is called, यानी कि if the central part of the settlement is unoccupied by the people तो वो सेटलमेंट क्या बनेगी? तो इसका आंसर था हॉलो सेटलमेंट। ठीक है, नेबुलर नहीं होगा, रेक्टेंगुलर तो हो ही नहीं सकता क्योंकि सेंट्रल पार्ट की बात हो रही है, सेमी सर्कुलर भी नहीं होगा, हॉलो सेटलमेंट यानी कि मान लो कोई भी सेटलमेंट है, एक छोटा सा लेक है, उसके चारों तरफ अगर सेटलमेंट बन गई है तो वो सर्कुलर भी कहलाती है, उसको हॉलो भी कहा जाता है। हॉलो इसलिए क्योंकि जो सेंटर पार्ट है वहाँ पर पानी है, वहाँ पर सेटलमेंट नहीं बन सकती, इसीलिए इसको हॉलो भी कहा जाता है, सर्कुलर भी कहा जाता है। यानी कि जब सेटलमेंट किसी चारों तरफ, किसी वाटर बॉडी के चारों तरफ बन रही है तो उसको कहा जाता है सर्कुलर सेटलमेंट, और जो बीच वाला पार्ट होता है वो अनऑक्यूपाइड होता है, इसलिए इसको हॉलो भी कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये सारे पैटर्न्स हैं, ये टाइप नहीं है। ठीक है, उसके बाद question number 19, the law of primary city जो था वो कौन से ईयर में दिया गया था? तो इसका आंसर होगा नन ऑफ this, क्योंकि ये दिया गया था 1939 में by Mark Jefferson. Question number 20, I think ये समझ में आ गया होगा, इसमें तो कोई समझाने वाली बात है नहीं। Question number 20, the term Thanatopolis, ये इसका मतलब क्या है? तो इसमें भी शायद कुछ गड़बड़ थी, इसको मैंने सही कर दिया है। जिन लोगों ने बी आंसर दिया है वो सही है। जो थैनाटोपोलिस का मतलब था, पहली बात तो थैनाटोपोलिस का मतलब क्या है? सिटी ऑफ डेड, और ये हमने पढ़ा था एक थ्योरी के अंदर, ये बात आप जानते हैं। और ये बोलता है कि भाई permanent dwelling of palaeolithic people के बारे में बात हो रही है यहाँ पर, कि भाई जो पैलियोलिथिक पीपल थे वो हंटर गैदरर्स थे, उनके पास परमानेंट चीज नाम पर ये उनके जितने भी एंसेस्टर थे उनके टूम स्टोन थे, उनके ग्रेवयार्ड थे, तो वहाँ पर वो उनको बनाते थे, उनकी पूजा करते थे। जब इस तरह के सेटलमेंट बन गए जहाँ पर बहुत सारे ग्रेवयार्ड हमें देखने को मिले, तो उसको कहा जाता है सिटी ऑफ डेड या थैनाटोपोलिस। इसलिए permanent dwellings of the palaeolithic people को कहा जाता है थैनाटोपोलिस, और उस तरह के सेटलमेंट को थैनाटोपोलिस कहा जाता है। तो ये इसका सही आंसर होगा, B is the right answer.
Question number 21, according to the Burgess dormitory dormitory settlement कहाँ पे देखने को मिलती है? अब इस तरह के क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते, मैंने पहले भी कहा था क्वेश्चन अगर आता है तो आप ऑप्शन तलाशो, ऑप्शन क्या क्या है। जोन 2 कैसे हो सकता है? जोन 2 कोई सेटलमेंट का एरिया ही नहीं है, क्योंकि जोन 2 जो है वो zone 2 is a zone of transition. Zone 3 जो है वो हमारा है मिडिल क्लास रेसिडेंशियल, और जोन 4 जो है वो हमारा जो है फिर वो हाई क्लास रेसिडेंशियल के अंदर आता है। जोन 4 जोन 5 की अगर हम बात करें, जोन 3 लो क्लास के अंदर आ सकता है और जोन 4 मिडिल क्लास के अंदर आ सकता है, ठीक है। लेकिन जो जोन 5 है जो उसके अंदर नहीं दे रखा वही इसका सही आंसर है। डॉर्मेट्री का मतलब क्या होता है? Dormitory is a kind of hostel, ठीक है, या एक ऐसा होटल जहां पर जो एक कमरा है जिसके अंदर काफी सारे लोग रह सकते हैं, उसको डॉर्मेट्री कहा जाता है। तो डॉर्मेट्री को या हॉस्टल्स को एक बड़ा एरिया चाहिए होता है, तो भाई इस तरह की सेटलमेंट हमें कहाँ देखने को मिलेगी? वो हमें जोन 5 के अंदर ही देखने को मिलती है, जो हमारा फिफ्थ जोन है, जो रूरल अर्बन फ्रिंज के अंदर है, जहाँ पर हाई क्लास लोग भी रहते हैं और डॉर्मेट्री सेटलमेंट भी देखने को मिलती है, यानी कि जो हॉस्टल्स हो गए या होटल्स हो गए इस तरह के, जहाँ पर एक सिंगल रूम है और उस सिंगल रूम के अंदर काफ़ी सारे लोग रह रहे हैं, जिसको शयन गृह भी कहा जाता है। डॉर्मेट्री का मंदिर मतलब अगर आपको नहीं पता था तो ये आपकी गलती है, अगर आपको नहीं पता था। डॉर्मेट्री का मतलब आपको पता होना चाहिए। डॉर्मेट्री उसको कहा जाता है जहाँ पर एक, एक रूम होता है, उसके अंदर काफ़ी सारे लोग रहते हैं, एक बहुत बड़ी बिल्डिंग होती है, उसमें बहुत सारे रूम्स होते हैं और सिंगल रूम के अंदर सिंगल ऑक्यूपेंट नहीं होता, काफ़ी सारे ऑक्यूपेंट्स होते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो डॉर्मेट्री जो है वो आपको जोन 5 के अंदर देखने को मिलती है, इसलिए इसका आंसर होगा नन ऑफ these. उसके बाद question number 22, whose model talked about the distance and the direction of the expansion of the expansion of the settlement. तो इसमें सब, सब लोगों ने सही दिया है, इसका आंसर था होमर हाइट। इन्होंने वेस्ट सेक्टोरल मॉडल दिया था। वेस्ट सेक्टोरल मॉडल के अंदर उन्होंने बताया कि भाई सीबीडी जो है उससे जो बाहर रोड निकल रही है उसी रोड पे जो है वो सेटलमेंट हो रहा है, और वो तरह सेटलमेंट आप देख सकते हैं रोड के अलॉन्ग अगर वो बन रही है तो फिर वो लीनियर सेटलमेंट है। और उन्होंने इसमें बताया था कि भाई इस सेटलमेंट से सिटी का डिस्टेंस और डायरेक्शन दोनों पता पड़ता है कि भाई सिटी किस तरह प्रोग्रेस कर रहा है। और उन्होंने ये बताया था कि भाई अगर कोई एक सेक्टर के अंदर कोई एक तरह का लैंड यूज देखने को मिल रहा है, चाहे वो एक इंडस्ट्रियल लैंड यूज हो चाहे वो रेजिडेंशियल लैंड यूज हो, तो वहां पर उस पूरे सेक्टर में एक ही तरह का लैंड यूज देखने को मिलता है, ये होमर हाइट ने कहा था। इस लोग तो ये वाला क्वेश्चन आप लोगों ने सही दिया है, काफी कम लोगों ने इसको गलत किया, तो यहाँ पर मैं कंसिडर कर लूंगा होमर हाइट इज द सही answer. Question number 23, whose model talked about the losing uniqueness of the CBD. अब इस क्वेश्चन ने मुझे डिसअपॉइंट किया, ये क्वेश्चन बहुत सिंपल था, इसमें कोई दिक्कत वाली बात थी ही नहीं। Losing uniqueness of the CBD, इसमें काफी लोगों ने सही दिया है लेकिन सब लोगों ने सही नहीं दिया। ये इतना इजी क्वेश्चन था। हमने देखा था कि भाई अगर एक ऐसा सेटलमेंट जहां पर मोर देन वन सीबीडी आ जाता है तो ओरिजिनल सीबीडी जो होता है उसकी यूनिकनेस चली जाती है, क्योंकि फिर वो मल्टी न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट बन जाता है। और मल्टी न्यूक्लियर थ्योरी जो दी है वो हैरिस एंड एलमन ने दी है, इसलिए इसका सही आंसर है लूजिंग यूनिकनेस ऑफ सीबीडी। मैंने कहा था कि जैसे जैसे एक आउटलाइन सीबीडी बड़ा होता है, ठीक है, डाइवर्सिफिकेशन की वजह से, तो फिर वो जो आउटलाइन सीबीडी है वो बड़ा होके एक फुल्ली ग्रोन सीबीडी बन जाता है, और उस पूरे अर्बन सिस्टम के अंदर जो पहले सीबीडी था, जो इकलौता था, उसकी यूनिकनेस चली जाती है, क्योंकि अब उसका भाई भी आ गया है, उसका कॉम्पिटिटर भी आ गया है। ये मैंने आपको कहा था, इसलिए इसका आंसर होगा सी। और ये काफ़ी सारे लोगों ने सही नहीं भी दिया है, तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट हुआ है, ठीक है। Question number 24, which among the following is not a source of population data. अब यहाँ पर ये क्वेश्चन फिर से, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आया हुआ है और यहाँ पे मैं चेक करना चाह रहा था कि भाई आपको कितना पता है, अगर मैं नहीं भी पढ़ा रहा हूँ तो आप कितना जानते हैं, ठीक है। तो उसका आंसर होगा इज नॉट अ सोर्स, तो इसका आंसर होगा डी ऑल करेक्ट, क्योंकि सारे ही सोर्स हैं। काफी सारे लोगों ने वाइटल स्टैटिस्टिक्स को कहा कि भाई ये ये नहीं होगा, क्योंकि नॉर्मली जनगणना को सब लोग जानते हैं, सैंपल सर्वे भी सब लोग जानते हैं। जनगणना का मतलब आप पूरे देश की पॉपुलेशन को काउंट कर रहे हो, हर एक घर में आप जा रहे हो, उनके डेटास लिख रहे हो कि भाई लिटरेसी लेवल क्या है, पॉपुलेशन क्या है, घर में कितने मैरिड लोग हैं, सैलरी क्या है, इनकम क्या है, वो सारी चीज़ें हम देखते हैं। सैंपल सर्वे के अंदर हम क्या करते हैं कि भाई पूरे देश को अलग अलग सैंपल रीजन के अंदर बांट देते हैं और वहाँ पर फिर हम लोग क्या करते हैं, इन्यूमरेटर्स अपॉइंट करते हैं और वो इन्यूमरेटर क्या करते हैं फिर जो है पूरे मान लीजिए अजमेर सिटी की अगर जनगणना करनी है, सैंपल सर्वे करना है, तो फिर वो अजमेर में सारे शहरों को नहीं करेंगे, एक सेलेक्टेड सैंपल ले लेंगे कि भाई कुछ घरों को ले लेते हैं, हर कॉलोनी से हम दस घर लेते हैं और फिर हमें उससे एक सैंपल सर्वे मिल जाएगा, ठीक है। तो हर एक कॉलोनी का रिप्रेजेंटेशन आ जाता है उसके अंदर सैंपल सर्वे के अंदर। तो सैंपल सर्वे भी एक सोर्स ऑफ पॉपुलेशन डेटा है, लेकिन वाइटल स्टैटिस्टिक्स भी एक पॉपुलेशन सोर्स ऑफ डेटा है, क्योंकि वाइटल स्टैटिस्टिक्स मतलब आपका जो सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम है, यानी कि इस शहर के अंदर कितने लोग पैदा हो रहे हैं, कितने लोग मर रहे हैं, कितने लोगों की शादी हो रही है, वो सब डेटा कौन करता है, वो रजिस्ट्रार जो होता है आपका शहर का, वो करता है। रजिस्ट्रार ऑफिस जो होता है वही सारी डेटा ये इकट्ठा करता है, जिसके अंदर वो जितने भी हॉस्पिटल्स के अंदर बर्थ हो रही है उसको रिकॉर्डेड किया जाता है, बर्थ सर्टिफिकेट मिलता है, डेथ सर्टिफिकेट मिलता है, वो सारी चीज़ें जो होती हैं वो रिकॉर्डेड होती हैं। तो ये भी एक सोर्स ऑफ पॉपुलेशन डेटा है। वाइटल स्टैटिस्टिक्स मतलब आपका सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम, जहां पर बर्थ्स एंड डेथ्स रिकॉर्ड हो रही है। नॉर्मली हॉस्पिटल्स के अंदर आपको जो है वो एसोसिएट होता है इसके अंदर, ये बात आपको ध्यान रखनी है। Question number 25, which among the following is not a factor influencing the world population. तो इसके अंदर भी काफी सारे लोगों को क्वेश्चन था कि भाई सर इसमें से सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर क्यों होगा, तो ये गलत है। सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर भी वर्ल्ड पॉपुलेशन को करते हैं, हिस्टोरिकल फैक्टर्स तो होते ही हैं और पॉलिटिकल फैक्टर्स भी होते हैं। हिस्टोरिकल फैक्टर मतलब कोई एक ऐसा रीजन जहां पर वो ऑलरेडी एक डायनेस्टी थी, ऑलरेडी वहां पर एक सिविलाइजेशन मौजूद थी, तो वहां पर आपको वर्ल्ड पॉपुलेशन देखने को मिलेगी, अच्छी होगी, डेंसिटी पॉपुलेशन ज्यादा होगी। पॉलिटिकल फैक्टर्स मतलब किसी देश की पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन ऐसी है कि वहां पर बस जो है लड़ाइयाँ चलती हैं, एग्जाम्पल सीरिया का देख लो, इराक का देख लो, लेबनान का देख लो, तो वहां पर आपको डेंसिटी पॉपुलेशन में फर्क देखने को मिलेगा। जहां पर वॉर चल रहे हैं, पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है, तो नॉर्मली वहां पर लोग बाग नहीं रहना चाहेंगे, वहां से लोग बाग माइग्रेट आउट कर जाएंगे। और सोशल इकोनॉमिक फैक्टर मतलब किसी भी देश के अंदर उसकी कल्चरल और इकोनॉमिक फैक्टर्स कैसे हैं, उससे भी पॉपुलेशन जो होती है वो इन्फ्लुएंस होती है। इसीलिए इसका आंसर होगा D, all of them is correct. ये बात आपको ध्यान रखनी है। Question number 26, which among the following region comes under the medium density of population. अब इस तरह का क्वेश्चन गाइस ये वापस से जो था वो कॉमन सेंस का था, आपको पूछा गया था कि भाई medium density of population region कौन सा है। अब यहाँ पे आप देखो जितने भी ऑप्शंस हैं उसमें आपको वैसे ही पता पड़ जाएगा। साउथ एशिया जिसके अंदर इंडिया आता है वो मीडियम डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन नहीं है। ईस्ट एशिया जिसके अंदर चाइना आता है वो मीडियम डेंसिटी के अंदर नहीं आता, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका वो भी नहीं आता क्योंकि नॉर्थ अमेरिका की पॉपुलेशन भी बहुत अच्छी है। लेकिन नॉर्दर्न यूरोप, नॉर्वे, स्वीडन जो हमारे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं, ठीक है, यूरोप के अंदर, वो मीडियम डेंसिटी के अंदर आ सकते हैं क्योंकि नॉर्दर्न यूरोप का नाम आते ही मेरे दिमाग में आता है, स्वीडन आता है, नॉर्वे आता है, ठीक है, डेनमार्क आता है, फिनलैंड आता है मेरे दिमाग में, तो वो medium density of population region हो सकते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको ऑप्शंस भी देखने पड़ेंगे और आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते क्योंकि आप सिर्फ ऐसा नहीं कि रट रहे हैं कि जो मैं पढ़ाऊंगा वही आपको आना चाहिए, ऐसा नहीं होता है गाइस, आपको भी अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा इस तरह के क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। Question number 27, the settlement taking the advantage of a river bank location is called, यानी कि कोई एक सेटलमेंट है जो रिवर बैंक की लोकेशन को इस्तेमाल कर रही है। रिवर कैसी होती है हमारी, नॉर्मली रिवर जो होती है वो सीधी फ्लो करती है। सीधी फ्लो अगर कोई कर रही है चीज़, चाहे वो रेड हो, चाहे वो रोड्स हो, चाहे वो आपके रिवर हो, उसको हम लीनियर पैटर्न कहते हैं। तो उसके अगर साथ चारों तरफ, उसके चारों तरफ तो नहीं, उसके अलोंग अगर कोई सेटलमेंट बन रही है रोड के इस तरफ, देखो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, ठीक है, देखो ये एक लैंड एरिया है, यहाँ से रिवर फ्लो होती हुई ये रिवर जा रही है, ठीक है, और ये इसका जो है, ये इसका रिवर बैंक हो गया। अब यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर अगर कोई सेटलमेंट बनती है तो इस सेटलमेंट पैटर्न को हम क्या देख रहे हैं, ये बिल्कुल सीधा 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 सेटलमेंट बन रहा है, इसको हम लीनियर पैटर्न कहते हैं, ठीक है। और <clears throat> मान लो अगर यहाँ पर कोई रोड भी है, ठीक है, ये रेलवे ट्रैक है, अब मान लो इस तरह से रेलवे ट्रैक है, तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, या यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, इसके सारे सारे जब सेटलमेंट बनती है तो उसको हम लीनियर पैटर्न कहते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये नॉर्मली स्ट्रेट होती है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। Question number 28, which among the following condition is characterized by the second stage of demographic transition. तो ये काफी लोगों ने सही किया है, चलो ठीक है। Second stage of demographic transition के अंदर क्या हुआ था, हाई बर्थ रेट थी और डिक्लाइनिंग डेथ रेट थी। C is the right answer, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 29, इसमें पूछा था, पूछा गया था कि भाई व्हाट एरा, यानी कि कौन सी स्टेज के अंदर माल्थस ने अपनी थ्योरी फॉर्मुलेट की थी। तो वो बेसिकली डेमोग्राफिक ट्रांजिशन का जो सेकंड स्टेज था, जिसके अंदर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी, एक्सप्लोजन हो रहा था, उसी के अंदर अपनी उन्होंने थ्योरी दी थी। तो उसका आंसर था B, during the second stage of the demographic transition ये थ्योरी उन्होंने फॉर्मुलेट की थी। Question number 30, what would be the shape of the settlement near the oasis in the desert. अब आप ओएसिस अगर नहीं जानते तो आप ये क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। ओएसिस नॉर्मली क्या होता है, किसी डेजर्ट एरिया के अंदर नॉर्मली एक आपको नेचुरल वाटर स्प्रिंग देखने को मिलता है, नेचुरल एक्वीफायर देखने को मिलता है, यानी कि ग्राउंड वाटर आपको नेचुरली आपको बाहर आता हुआ दिखता है। तो वहां पर एक नॉर्मली एक पॉन्ड जैसा एक एरिया बन जाता है, ठीक है, जो एक्सट्रीमली फर्टाइल भी होता है, क्योंकि डेजर्ट सॉइल अपने आप में फर्टाइल सॉइल होती है, बस उसको पानी की जरूरत होती है। तो वो जो इलाका कहलाता है वो ओएसिस कहलाता है। तो उस तरफ जब आपके सेटलमेंट बनेंगे तो फिर उसको हम कहते हैं ओवल सेटलमेंट्स। तो ओएसिस के चारों तरफ बनने वाले ओवल सेटलमेंट्स बनते हैं, उनका जो पैटर्न होता है वो ओवल होता है, तो ओ से ओ आप वैसे ही कनेक्ट कर सकते हैं। Question number 31, which which of the following concept relates to the population size to land area with a view to the excess pressure. तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, ये रिपीटेड क्वेश्चन था। पॉपुलेशन डेंसिटी तो सही आंसर। जब आप ये एक्सेस करते हैं कि भाई एक अवेलेबल लैंड मास के अंदर, अवेलेबल रिसोर्सेज के अंदर पॉपुलेशन का कितना प्रेशर पड़ रहा है, उसी को हम पॉपुलेशन डेंसिटी कहते हैं। B is the right answer. Question number 32, who said this a counter flow occurs to compensate for the each migration but not in the necessarily in the same volume. तो इसका आंसर था दी नन ऑफ this, क्योंकि ये जो लॉ है ये रेवेस्टीन के अंदर आया है। रेवेस्टीन के 10 लॉज थे और इसके अंदर ये बताया गया था कि अगर ए से बी माइग्रेशन हो रहा है तो बी से ए भी माइग्रेशन होता है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि भाई सेम वॉल्यूम के अंदर हो रहा हो। Every migration flow has a counter stream also, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। Question number सॉरी क्वेश्चन नंबर 33, और ये है question who said this the magnitude of the migration between the two cities is the function of distance separating them. अब ये क्वेश्चन रिपीट हुआ था, ये क्वेश्चन मैं पहले भी दे चुका था, लेकिन फिर भी काफी सारे लोगों ने इसमें गलत किया है। इसका आंसर था डी नन ऑफ this, क्योंकि इसका आंसर जो है वो है जॉर्ज किंगस्ले जिप की थ्योरी, जो प्रिंसिपल ऑफ लीस्ट एफर्ट है उसके अंदर इन्होंने ये थ्योरी को कोट किया था। उन्होंने कहा था कि magnitude of migration between the two places is the distance of function separating them, यानी कि दो जगहों के बीच में माइग्रेशन जो होगा वो उन दोनों के बीच के डिस्टेंस का फंक्शन बनेगा। डिस्टेंस अगर ज़्यादा है तो माइग्रेशन कम होगा, डिस्टेंस अगर कम है तो माइग्रेशन ज़्यादा होगा, क्योंकि इंसान जो है वो लीस्ट एफर्ट की तरफ चलता है, वो कम से कम मेहनत करना चाहता है। ये कहा था जॉर्ज किंगस्ले ने। इसका आंसर था डी। क्वेश्चन नंबर 34, करेक्ट आपको फॉर्मूला पूछा गया था कि ग्रेविटी मॉडल का करेक्ट इंडेक्स ऑफ माइग्रेशन क्या होगा, तो इसका सही आंसर है ए। काफी सारे लोगों ने इसका सही आंसर दिया है, M I equals to K P one upon P two divide by D square, यानी कि पी है population of one, population of two divide by distance के जो दोनों के बीच में डिस्टेंस है उनका स्क्वायर अगर आप कर देते हो तो इसका सही आंसर आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 35 इजी क्वेश्चन था, which country has the less than 1% population growth rate, इसका आंसर है जापान। जापान के अंदर डिक्लाइनिंग ग्रोथ रेट है और यहाँ पर एक बहुत प्रचलित एक प्रॉब्लम है, सोशल प्रॉब्लम, जिसको कहा जाता है लोनली डेथ, क्योंकि नॉर्मली यहाँ पर क्या है, यंग पॉपुलेशन नहीं है, यंग पॉपुलेशन नॉर्मली यहाँ पर नहीं है, क्योंकि इनकी जो ग्रोथ रेट है वो डिक्लाइनिंग है और जो भी यंग लोग हैं जो टैलेंटेड हैं वो चले जाते हैं, वो जापान चले जाते हैं, सॉरी वो साउथ कोरिया चले जाते हैं, चाहे वो यूएसए चले जाते हैं। तो जापान के अंदर नॉर्मली जो कॉम्पोजिशन है वो ओल्ड पीपल का ज़्यादा है और इसीलिए क्या होता है जब ओल्ड पीपल अकेले रहते हैं तो वो जब उनकी डेथ होती है तो कम कम से कम आप देखोगे 7-8 दिन तक जो है पता ही नहीं पड़ता कि अपने घर में कोई इंसान मर गया। जब उसकी बॉडी जो है वो रॉट होने लगती है, जब स्मेल आने लगती है, तब आसपास के लोग जो है वो रिपोर्ट करते हैं, तब पता पड़ता है कि भाई ये इंसान जो है वो दस दस दिन पहले ही या एक महीना पहले ही मर चुका है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर नॉर्मली जो है वो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कम है, यंग पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं है, नॉर्मली एजेड लोग वहाँ पर रहते हैं और लोनली डेथ जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर होती है। तो जापान इसका जो है सही आंसर है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। Question number 36, which among the following is not a factor of migration according to the Lee's model of migration? इसमें सब लोगों ने सही किया है, फैक्टर्स बहुत सारे थे, ठीक है, factors at origin, factors at destination, intervening obstacles और पर्सनल फैक्टर्स था। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी, क्योंकि ये सारे जो हैं वो करेक्ट हैं, इनमें से कोई भी नहीं है। पर्सनल फैक्टर्स जो है वो भी आंसर है इसका, ये बात आपको ध्यान रखनी है। Question number 37, which among the following factor is a factor of origin of cities according to the Lewis Mumford? Origin of cities ये क्वेश्चन मैं पहले दे चुका हूँ, फिर भी काफ़ी सारे लोगों ने इसको गलत किया है। यही मेरे को डिससेटिस्फेक्शन होता है कि भाई आप लोगों ने क्या अपने पुराने क्वेश्चंस को जो आपने गलत किया था उसको इवेल्युएट किया भी है या नहीं किया है, ये मैं देखना चाह रहा था और यहाँ पर मुझे पूरा पूरा प्रमाण मिला है। जो पुराने क्वेश्चंस मैंने लगाए थे वो तो सब लोगों के सही होने चाहिए थे एब्सोल्युटली, और इसीलिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि भाई आप लोगों के 40 मार्क्स तो सबके आएंगे ही आएंगे, और वो 10 क्वेश्चन होंगे जहाँ पर जो है कुछ कुछ लोग सही कर पाएंगे, कुछ लोगों को कन्फ्यूजन होगा, तो फिर भी नहीं आ पाए। ये क्वेश्चन मैंने पहले दिया था, ये पूछता है कि भाई इनमें से कौन सा फैक्टर जो है वो ओरिजिन ऑफ सिटीज़ के लिए है। ये जितने भी यहाँ आपको दिख रहे हैं वो सब ओरिजिन ऑफ सिविलाइजेशन वाले थे। क्लोज एस्टेट इकोनॉमी तो वैसे भी इसका नहीं है, ये हेनरी पायरिन का है।
<coughs> एक्सक्यूज मी, और हेट्रोजेनिटी और कंटेनर जो है ये सारे इंडिकेटर्स थे सिविलाइजेशन को बर्थ दिखाने के लिए। ये सारे इंडिकेटर्स थे जो बताते हैं कि भाई सिविलाइजेशन बर्थ हुई थी। और उसके बाद फिर कुछ फैक्टर्स हमने देखे थे कि भाई urban migration, dependency of the rural areas, ठीक है, restriction of the urban areas, ये सारे फैक्टर्स थे आपके ओरिजिन ऑफ सिटीज़ के। तो इसका आंसर था नन ऑफ these, ठीक है, इनमें से कोई भी फैक्टर नहीं है जो बताता है ओरिजिन ऑफ सिटीज़ का, ये बात आपको ध्यान रखनी है। Question number 38, in which stage of the Zelinsky model intra urban migration was prominent? तो इसका आंसर था फेज 4। ये हम पहले भी कर चुके हैं। फेज 4 में आते आते जो इंटरनेशनल माइग्रेशन कम हो गया था, रूरल टू अर्बन भी कम हो गया था, क्योंकि फेज 4 में आते आते जो है सोसाइटी अर्बनाइज्ड हो गई थी, मॉडर्न हो गई थी, इसलिए शहरों के बीच में जो है वो माइग्रेशन बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसका आंसर होगा फेज 4 होगा। Question number 39, according to the rank size rule which among the following statement is not correct. अब ये क्वेश्चन गाइस ये मैंने आपको अच्छे से बताया था टेस्ट डिस्कशन के अंदर कि भाई रैंक साइज रूल के अंदर ये जो है इसका सही आंसर है बी। और इस पर काफ़ी सारे लोगों ने क्वेश्चन भी किया था कि सर ये रैंक हमें जो है वो कंफ्यूज कर रहा है। इस पर I think मैं कम से कम शायद 5 मिनट बोला था आपको समझाने के लिए। मैंने आपको एग्जाम्पल्स भी बताए थे कि मैंने ये बताया था कि भाई आपके हाफ ईयरली एग्जाम होते हैं, आपके क्वार्टरली एग्जाम होते हैं, आपके फाइनल एग्जाम होते हैं। तो आप इसमें ये थोड़ी बोलते हो कि भाई अगर आपका फाइनल एग्जाम के अंदर जो है वो रैंक अगर 1 आया है और अगर आपका क्वार्टरली के अंदर 10 रैंक था तो आप ये नहीं बोलते कि यार मेरा रैंक डिक्रीज हुआ है, आप बोलते हो कि मेरा रैंक बढ़ा है, मेरा रैंक इंक्रीज हुआ है, मेरा रैंक अप्रिशिएट हुआ है, ठीक है, मैंने आपको बताया था। तो ये क्वेश्चन आपको कैसे गलत आप कर सकते हो, सब लोगों ने इसको देखा है, सब लोगों ने बोला है कि सर हमें समझ में आया, फिर भी उसके बाद जो है आप लोगों ने इसका आंसर नहीं दिया है। कुछ लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। ये बोलता है कि भाई आ, क्या क्या सही है, तो देखो फोर्सेस ऑफ यूनिफिकेशन से क्या होता है, यूनिफिकेशन मतलब चीज़ें बढ़ती हैं, it creates the large number of smaller settlement, ये बिल्कुल सही है। फोर्सेस ऑफ डाइवर्सिफिकेशन क्या करते हैं, they are dominated by the primary primary activities, ठीक है। और डाइवर्सिफिकेशन जो होते हैं they are dominated by the primary activities. Forces of unification बनाएंगे, creates the smaller number of larger settlement, यानी कि जब चीज़ें यूनिफाई होती हैं, ठीक है, तो सेटलमेंट का साइज बढ़ता है लेकिन उसका नंबर जो होता है वो कम हो जाता है, ये बिल्कुल सही है। डाइवर्सिफिकेशन में प्राइमरी एक्टिविटीज होती है। बी ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैंने बोला था कि अगर हम विलेज से सिटी की तरफ जा रहे हैं तो नॉर्मली पॉपुलेशन बढ़ती है, पॉपुलेशन तो बढ़ती है, सेटलमेंट का नंबर कम हो जाता है क्योंकि विलेज जो है ज़्यादा है, टाउन जो होते हैं वो कम होते हैं, लेकिन रैंक जो होता है वो भी बढ़ता है, रैंक डिक्रीज नहीं होता है, ये मैंने आपको कहा था। तो इसका बी सही आंसर था, लेकिन फिर भी कुछ लोगों ने इसका आंसर गलत दिया है, ये जानते हुए कि भी हमने इसको डिस्कस किया था। तो ये आप देखिए कि क्या आप अपने पुराने क्वेश्चन जो आपने गलत किए हैं उसको इवेल्युएट करते हुए नहीं करते हैं, ये आपका टेस्ट इसका भी था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी क्वेश्चन था ये, और ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन भी जो है वो कुछ लोगों ने, ठीक है, इसमें आई थिंक 80% लोगों ने सही दिया है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों ने इसका गलत दिया है, लेकिन ये आंसर इसका आपको सही देना था। क्वेश्चन नंबर 40 जो है वो ये बोलता है कि अकॉर्डिंग टू द अरेंज करें आपको demographic transition of theory of India, यहाँ पे demographic transition theory of India की बात हो रही थी, उसको आपको अरेंज करना था कि भाई आंसर क्या होगा। इसका आंसर क्या बनता है, सबसे पहले स्टैग्नेंट पॉपुलेशन थी, उसके बाद स्टेडी पॉपुलेशन ग्रोथ रेट थी, उसके बाद पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ था, और उसके बाद high growth rate with definite sign of slow down देखने को मिलता है। तो ये क्वेश्चन आप कैसे गलत कर सकते हैं, ये क्वेश्चन हमने कितने बार कर लिया, ये हमने YouTube पे भी कर लिया, ये हमने यहाँ पर भी कर लिया। तो गाइस इस तरह के क्वेश्चन से आपको जो है सिली मिस्टेक करने से बचना है। देखो इंडिया की डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की बात करें तो पहला स्टेज वही था, स्टैग्नेंट पॉपुलेशन थी जहां पर high birth rate high death rate थी। उसके बाद स्टेडी ग्रोथ रेट हमें कहाँ देखने को मिली, जब डेथ रेट डिक्लाइन होने लगी तो पॉपुलेशन ने एक स्टेडी ग्रोथ रेट दिखाना शुरू किया। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कब हुआ, जब डेथ रेट ड्रास्टिकली डिक्लाइन हो गई, लेकिन हमने बर्थ रेट पे कंट्रोल नहीं किया, हमने फैमिली प्लानिंग मेजर्स नहीं लगाए, तो तब पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ था बिटवीन 51 से 81 के बीच में, आपको ध्यान होगा। उसके बाद high growth rate with definite sign of slow down जो है वो हमारा बिल्कुल लेटेस्ट है, 81 से 2011 का जो बीच का जो डेकेड है, हमारा जो साल है, डेकेड तो नहीं, 81 से जो 2011 के बीच का जो पीरियड है वो हमारा है high growth rate with definite sign of slow down. Slow down क्यों है, क्योंकि यहाँ पर फिर अब फैमिली प्लानिंग मेजर्स आ गए हैं, अर्बनाइजेशन हो गया है, फैमिली साइज जो है वो कम हो गया है। तो ए इसका बिल्कुल सही आंसर बनता है, ठीक है। स्टैग्नेंट पॉपुलेशन ग्रोथ, उसके बाद स्टेडी पॉपुलेशन ग्रोथ, उसके बाद पॉपुलेशन एक्सप्लोजन और उसके बाद definite sign of slow down. तो ये आप गलत नहीं कर सकते, इस तरह के क्वेश्चन में सिली मिस्टेक करने से बचें। फिर इसके बाद question number 41, which among the following is correct according to the rank size rule. और ये क्वेश्चन भी हमने भाई कई बार किया था, यहाँ पर भी कुछ लोगों ने गलत किया है। इसमें बोलता है कि भाई initial decline rate is slow low, later decline rate is high, और यह डिक्लाइन रेट ग्रेजुअल रहती है थ्रू आउट द पूरे साइकिल के अंदर। तो इसका आंसर होगा नन ऑफ these, क्योंकि देखो आप रैंक साइज रूल के अंदर क्या होता है, इनिशियल डिक्लाइन रेट जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पे आप देखोगे पहला सिटी और दूसरी सिटी के बीच में डिक्लाइन रेट जो बहुत ज़्यादा है, उसके बाद जो है डिक्लाइन रेट जो हो जाती है फिर वो स्टेबल हो जाती है, यानी कि initial decline rate is high, later decline rate जो है वो ग्रेजुअल है, ये मैंने कहा था। तो I hope आपको उसमें समझ में आया होगा कि भाई रैंक साइज रूल जो है वो इस तरह से जो है उसका ग्राफ बनता है। यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे पॉपुलेशन है, यहाँ पे रैंक दे रखा है, ठीक है, पॉपुलेशन साइज दे रखा है, तो उसका आंसर बनता है नन ऑफ these, ठीक है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 42, which among the following stages of the demographic transition theory life expectancy improved for the first time. Demographic transition में कौन से फेज के अंदर सबसे पहले लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ी थी, वो हमारा था सेकंड स्टेज। बीच का सही आंसर है, क्योंकि यहाँ पर जो है हेल्थ फैसिलिटी सैनिटेशन जो होता है वो इंप्रूव हो गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43 आपको बताना था कि भी इनमें से सेंटर्स ऑफ अर्बन रेवोल्यूशन जो गॉर्डन चाइल्ड ने दिए थे इनमें से कौन से हैं, तो इसका आंसर था डी नन ऑफ these, क्योंकि इनमें से कोई भी नहीं था, क्योंकि सेंटर्स ऑफ अर्बन रेवोल्यूशन जो थे वो थे Mesoamerica, Andes, Egypt, Mesopotamia, Indus और चाइना। ये छह सेंटर्स थे, यहीं से जो है फिर वो टाउन्स का ओरिजिनेशन हुआ है, ये कहते हैं गॉर्डन चाइल्ड। तो ये बात को ध्यान रखनी है, ये आपको गलत नहीं करना था। क्वेश्चन नंबर 44, ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुका था और ये क्वेश्चन था आप लोगों की सिली मिस्टेक की वजह से पिछले बार भी गलत हुआ था, लेकिन कुछ लोगों ने इस पर इंप्रूव भी किया है। लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन जो है जो बिल्कुल क्लीशे क्वेश्चन थे जिसमें मैंने टाइम दिया था, जिसमें मैंने आपको समझाया था, तो वो आप सब लोगों के सही होने चाहिए। तो ये बोलता है कि भाई according to this law if all the urban settlements in area is arrange in the ascending order, तो यही गलत हो गया, ये डिसेंडिंग ऑर्डर होगा तभी ये आपका बनेगा रैंक साइज रूल जो आपके जे मार्क जेफरसन ने, सॉरी जॉर्ज किंगले जिफ ने दिया है, ठीक है। तो ये जो है वो सही नहीं है। If all the urban centers in an area are ranked in a descending order then the population of the nth town will be the one nth of the largest town. ये होता है आपका एक्चुअल लॉ जो जॉर्ज किंगले ने दिया है, यही आपका जो है वो रैंक साइज रूल है, ठीक है। तो इससे आपको समझ में आना चाहिए कि भाई आपने previous year, sorry previous year तो आप देख ही रहे, जो आपके प्रीवियस मिस्टेक्स है उसको आप देख रहे नहीं देख रहे। तो उसका आंसर था D none of these. George Kingsley नहीं होगा, जॉर्ज किंगले तब होता जब इसको आप डिसेंडिंग ऑर्डर यहाँ पे लिखा हुआ होता, ठीक है। Question number 45, according to Malthus population increase geometrically while the food supply increase arithmetically. इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें सब लोगों ने सही आंसर दिया है क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती है जियोमेट्रिक रेशियो के अंदर और पॉपुलेशन, पॉपुलेशन बढ़ती है जियोमेट्रिक रेशियो के अंदर 2 4 6 इस तरह से बढ़ती है वो, और जो फूड सप्लाई है वो बढ़ती है अर्थमेटिक के अंदर 1 2 3 4 5 6 बढ़ती है, इसलिए दोनों का बीच में गैप है और इस गैप की वजह से माल्थस ट्रैप आता है। Question number 46, in India the human population has the higher number of younger age group. ये भी सही था, ये भी पुराना क्वेश्चन था क्योंकि यहाँ पर शॉर्टर लाइफ स्पैन है और बर्थ रेट बहुत ज़्यादा है, इसी वजह से यंगर पॉपुलेशन यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलती है। इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी क्योंकि शॉर्टर लाइफ स्पैन है और हाई बर्थ रेट यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। उसके बाद question number 47, who propose the theory of intervening opportunities. ये भी बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, स्टॉफर ने दिया है और इसी को इसने इन्होंने इंप्रूव भी किया था, इसका नाम था कंपीटिंग मॉडल थ्योरी, ये बार आप जानते हैं, इसी को इन्होंने इंप्रूव भी किया था। और उसके बाद था क्वेश्चन नंबर 48, ये बोलते हैं कि भाई 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग में आंध्र प्रदेश का सेक्स रेशियो क्या था, 992 था, ये हमने पहले भी किया था, रिपीटेड क्वेश्चन था। 992 इज द सही आंसर। सेक्स रेशियो क्या होता है, number of females per thousand males, ये इसका रेशियो होता है, लिंगानुपात जिसको हम बोलते हैं। Question number 49, demographic feature of the developing country क्या होगा? सी इसका आंसर होगा हाई फर्टिलिटी यहाँ पे होती है, हाई मॉर्टेलिटी रेट होती है, rapid population growth and the young age distribution हमें देखने को मिलता है। इनमें से कोई भी नहीं बैठेगा। High fertility, high density population, high mortality rate आज कहीं भी नहीं है। हाई मॉर्टेलिटी रेट आज की तारीख में किसी भी देश के अंदर नहीं है, ये बात को ध्यान रखनी है। तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। उसके बाद लो फर्टिलिटी रेट भी कहीं भी नहीं है, नॉर्मली डेवलपिंग कंट्री के अंदर आपको देखने को मिलेगा हाई फर्टिलिटी रेट देखने को मिलती है, इसीलिए हाई फर्टिलिटी रेट और फॉलिंग मॉर्टेलिटी रेट, मॉर्टेलिटी रेट और rapid population growth rate and young distribution जो है यही है, ये डेवलपिंग कंट्री की क्लासिफिकेशन है। उसके बाद फिफ्टीएथ क्वेश्चन था migration which occur from prosperous region to the less prosperous region. ये क्वेश्चन हम कर चुके थे, इसमें मैंने आपको अलग अलग टाइप भी बताए थे कि माइग्रेशन के टाइप कैसे कैसे होते हैं। तो ये इसका आंसर था रिटर्न माइग्रेशन, ए इसका सही आंसर था, लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने इसका रिवर्स माइग्रेशन दिया है, ये जानते हुए कि इसको अंदर हमने डिस्कस भी किया था। रिटर्न माइग्रेशन तब कहा जाता है जब वापस से, जैसे कोविड का जो पीरियड मान लो, मुंबई से काफ़ी सारे लोग बाग अपने गाँव में वापस चले गए क्योंकि कोविड की वजह से काम नहीं है, सब चीज़ें लॉकडाउन हो रखी है, सब चीज़ें धंधा बिल्कुल चौपट है। तो जितने भी लेबर थे वो जब वापस से गए अपने घरों में, जिसमें सोनू सूद ने भी हेल्प की, उसको बसेस से वापस से बिहार में भेजा या यूपी में भेजा, उस तरह का क्या होता है माइग्रेशन, जब आप एक प्रॉस्परस रीजन से वापस से आप लेस प्रॉस्परस रीजन की तरफ जा रहे हैं तो उसको रिटर्न माइग्रेशन कहा जाता है, रिवर्स माइग्रेशन नहीं कहा जाता। टेक्निकली ये एक रिटर्न माइग्रेशन है, ठीक है। तो ये गाइस हमने डिस्कस कर लिए हैं, I hope आपको समझ में आया होगा, काफ़ी सारी चीज़ें आपको पता पड़ी होंगी। हम लोगों ने इसमें ये कोशिश जानने की की थी कि भाई आप लोग क्या अपने पुरानी मिस्टेक्स को सॉल्व कर रहे हैं, क्या आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखते हैं, क्या आप लोग अटेंटिव हैं क्लास के अंदर, क्या आप लोग क्वेश्चन को ढंग से देखते हैं। तो I hope इस टेस्ट के बाद आप लोग ये सारी गलतियां कम करेंगे। देखो गलतियां होना अच्छा है, लेकिन गलतियां होना अच्छा तो है, वो अच्छा इस तरह की भी आप नेक्स्ट टाइम इसको ना करें, लेकिन आप ये मान के ना चलें, इससे खुश ना हो कि यार अच्छा मैंने गलतियां की, कोई बात नहीं। गलतियों से आप मन में सेटिस्फेक्शन मत लाइए, गलतियां हुई है चलो ठीक है, आप उसको दूर करेंगे, उसको हम बिल्कुल दूर निकालेंगे, लेकिन उससे आप सेटिस्फेक्शन नहीं कर सकते कि यार अरे ठीक है ना अगली बार कर लेंगे, ऐसा नहीं आप नहीं कर सकते। मन में ये होना चाहिए कि यार मेरे से गलतियां क्यों हुई और अगली बार मैं गलतियां नहीं करूंगा, ये माइंडसेट आपके अंदर दिमाग में होना चाहिए, तभी जो है फिर आप नेट जेआरएफ निकाल पाएंगे। क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया पॉइंट से सिलेक्शन रुकता है, पॉइंट से, और जब अगली बार जब होगा सितंबर में जब होगा या दिसंबर में जब होगा, तब कंपटीशन बहुत ज़्यादा होगा, ये आप मान के चलिए, क्योंकि जो लोग फोकट बैठे थे वो भी नेट के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जो लोग यूपीएससी कर रहे थे वो भी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जो लोग एसएससी कर रहे थे वो भी कर रहे होंगे। अभी रिसेंट ट्रेंड आया है कि सबसे ज़्यादा कोविड के बाद एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ बढ़ेंगी, तो वो टीचिंग सेक्टर है, जिसके अंदर प्राइमरीली रिसर्च सेक्टर है, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। तो जितने भी लोग बाग हैं, वो कुछ लोग जो यूपीएससी कर रहे थे, कुछ एसएससी कर रहे थे, कुछ रेलवे कर रहे थे, वो सब लोग ugcnet की तरफ आएंगे, क्योंकि ये एक अपने आप में एक प्रेस्टिजियस जॉब प्रोफाइल बनता है। Being an academician, being a professor, assistant professor, अपने आप में एक बहुत अच्छा सा लुक्रेटिव जॉब देखने को मिलता है, और रिसर्च जो है जिसकी तादाद बढ़ने बढ़ने वाली है, तो सब लोग आएंगे इसके अंदर। तो ये बार आपको मान के चलनी है, पाँच क्वेश्चन छः क्वेश्चन गलत होना हमारे लिए अफोर्डेबल नहीं है। एटलीस्ट आपको मैं विंडो दे रहा हूँ कि भाई अगर पचास क्वेश्चन है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच क्वेश्चन से ज़्यादा गलत ना करें। दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन का गैप जो है वो बहुत ज़्यादा है, इसको आप ध्यान रखें। आप सब लोगों में पोटेंशियल है, आप सब लोग जो है बहुत अच्छा कर सकते हैं, आप सब लोगों में पोटेंशियल है, आपके मन में वो बात आती है कि आप निकाल सकते हैं, इसीलिए आप लोगों ने मुझे कॉन्टैक्ट किया, आप लोगों ने पैसे पे किए और आप लोग मुझसे क्लासेस ले रहे हैं, क्योंकि आपके अंदर वो विश्वास है। ठीक है, मैं जानता हूँ और मैं बिल्कुल जानता हूँ इस बैच के अंदर हर एक बंदा इस एग्जाम को क्रैक करने का पोटेंशियल रखता है। बस ज़रूरत है थोड़ा सा अटेंडेड होने की, अटेंटिव होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा सिली मिस्टेक्स कम करने की और अपनी गलतियों को दूर करने की। और जो लोग कम स्कोर कर रहे हैं पंद्रह सत्ताईस नंबर, वो लोग देखें आप कहाँ गलत कर रहे हैं, आप लोगों ने क्या इस एग्जाम को सीरियसली लिया ही नहीं लिया है। इस तरह के मार्क्स बिल्कुल भी जो है गाइस वो एक्सेप्टेबल नहीं है। I am sure आप नेक्स्ट टेस्ट के अंदर और अच्छा करेंगे। पिछले टेस्ट के अंदर भी कुछ मार्क्स दे मैंने देखे थे कि बीस में से नौ नंबर आ रहे हैं, बीस में से दस नंबर आ रहे हैं, ग्यारह नंबर आ रहे हैं, तो वही लोग हैं जो वापस से उसी तरह का स्कोर कर रहे हैं। तो आप अपने देखें आपका रिपोर्ट कार्ड कैसे जा रहा है, आपका ग्राफ कैसे बढ़ रहा है। काफ़ी सारे लोगों का ग्राफ बढ़ा भी है, मैंने देखा इस टेस्ट के अंदर। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये टेस्ट मेरे लिए पूरा एक डिसअपॉइंटमेंट रहा है, काफ़ी सारे लोगों का ग्राफ बढ़ा भी है, लेकिन मेरी एक्सपेक्टेशन से आप लोगों ने अंडर परफॉर्म किया है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए अब देखते हैं स्टार परफॉर्मेंस के बारे में, तो कौन रहे हैं, क्या स्टैंडिंग रही है हमारी। थर्ड नंबर पर है अदीबा, इन्होंने किया है फोर्टी स्कोर, जो बहुत अच्छा स्कोर है, लेकिन फिर भी मेरे सेटिस्फेक्शन से कम है। आपने पहले शायद सेकंड पोजीशन पे आप थे, तो आप और अच्छा स्कोर कर सकते थे, एटलीस्ट आपको फोर्टी फाइव स्कोर करना था।
थर्ड, सेकंड नंबर पर है शुभोजीत, उन्होंने 43 स्कोर किया है। ये बहुत अच्छा स्कोर है, लेकिन फिर भी अपने आप में एक अंडर स्कोर है। शुभोजीत हो गए, अदीबा हो गए, और या जो फर्स्ट नंबर पे हैं जिसका मैं नाम रिवील करूंगा, जो लोग कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, आप लोगों से मैं उम्मीद करता हूं कि आप और अच्छा स्कोर करें, ठीक है। और जो लोग एक एवरेज या अबव एवरेज लेवल जितना स्कोर कर रहे हैं, जो लोग 70% स्कोर कर रहे हैं, आप लोगों से मेरी उम्मीद थी कि आप इस बार कम से कम 40 मार्क्स तो लेके आते ही आते हैं, ठीक है। तो कोई बात नहीं, ये आपके लिए एक लेसन है। उसके बाद हम बात करते हैं फर्स्ट नंबर पे कौन रहा है। फर्स्ट नंबर पर रहे हैं हमारे महाश्वेता, इन्होंने वापस से रीगेन की है अपनी पोजीशन। फर्स्ट टेस्ट के बाद ये गायब हो गई थी, उसके बाद वापस से रीगेन किए। इन्होंने भी 43 स्कोर किया है, जो कि एक अच्छा स्कोर है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, it's a good score, I really appreciate it, लेकिन फिर भी that's not enough provided the competition. 7 marks of losing in in a unit, जो आपकी सिर्फ एक यूनिट है, 7 मार्क्स लूज करना जो है ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे जैसे फिर मैं 2 यूनिट, 3 यूनिट, 4 यूनिट बनाऊंगा, 4 यूनिट का जब मैं टेस्ट लूंगा तब आप मैं मान सकता हूँ कि चलो ठीक है 5-6 मार्क्स 10 नंबर का आप जो है वो आप लूज कर सकते हैं। एक यूनिट जब आप मैं ले रहा हूँ, एक यूनिट के टेस्ट के अंदर हम ये नहीं मान सकते कि आप 7 नंबर, 8 नंबर या 10 नंबर जो है वो करें। इसके अलावा काफ़ी सारे लोगों ने इंप्रूवमेंट भी दिखाया है। इंप्रूवमेंट के अंदर मैं सबसे पहला नाम लूंगा संजीव का। संजीव हमारे स्टूडेंट है, संजीव सिंह ने बहुत अच्छा दिखाया है, उनका स्कोर 39 था। उसके बाद जितने भी हैं, रिंकू विश्वास हो गए या अंकित यादव हो गए या जिशान राव हो गए या मेघा हो गए और चांदनी हो गई, ये इन लोगों ने अच्छा स्कोर किया है। लेकिन फिर भी आप लोगों से मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, आप लोगों के अंदर पोटेंशियल है, आप ये लीडर बोर्ड देख के इंस्पायर होइए, आप लोग यहाँ आ सकते हैं, बहुत जल्दी आप आ सकते हैं। तो इससे इंस्पायर होना है आपको, ये नहीं करना है कि नहीं यार हमारा लेवल ही इतना है। आप लोगों ने जब इंप्रूवमेंट मुझे दिखाया है, आप लोगों का स्कोर जो है वो 65 से सीधा 70% स्कोर हुआ है, तो आप लोगों में भी ये काबिलियत है कि आप इस लीडर बोर्ड में आ सकते हैं, इस पोडियम पर आ सकते हैं। तो गाइस ये मेरा मोटिव था कि आपको मोटिवेट करूँ, आप सब लोगों में पोटेंशियल है। मेरा पूरा मोटिव ये है कि मैं पूरी कोशिश करूं कि इस बैच के अंदर जितने भी हैं, हमारी ये जो फैमिली है पहले बैच 1 की, इसके अंदर सब लोगों का नेट निकले और जेआरएफ निकले, यही मेरी इच्छा है। इस पर मैं भी मेहनत करूंगा, आप भी मेहनत करेंगे। प्लीज़ आप लोग टेस्ट को सीरियसली लीजिए और आने वाले टेस्ट के अंदर अपनी जो पुरानी सिली मिस्टेक्स हैं उसको ना करें और अच्छे से दें। तो इस पूरे रिजल्ट के साथ हम विदा लेते हैं। थर्ड नंबर पर है अदीबा, सेकंड नंबर पर है शुभोजीत और फर्स्ट नंबर पर है माशोता। 3 claps for all of you, और आप और अच्छा कर सकते हैं। Keep it up, can do better, and the rest of you, you all can do good और you all can stand on this podium. The need is you need to work hard and you need to work smart and you need to be serious what are you doing, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वन, गुड बाय।